प्यारे साथियों नमस्कार, फिर से आप सबका स्वागत करते हैं हम हमारे चैनल लर्न एंड Share पे, और हम बात कर रहे हैं मिशन 30 के बारे में, जिसके अंदर हम क्लास 11 का फुल सिलेबस 30 घंटों में ख़त्म करेंगे। मतलब तीस, थर्टी आवर्स में हम कंप्लीट करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। यही हमारा मिशन है, ठीक है। जैसे मिशन मंगल था ना, उनका एक एम था कि मंगल पे पहुंचना है कैसे भी करके। वैसे हमारा भी एम है कि आप लोगों को पूरी NCERT जो है क्लास 11 की वो 30 आवर्स में करा दी जाए। तो इसी सीक्वेंस में बेटा हम लोग ऑलरेडी चैप्टर नंबर 2, 3, 4, 5 तक कर चुके हैं। इसी सीक्वेंस में आज हमारा एक और चैप्टर है, वो है चैप्टर नंबर 6, कार्य ऊर्जा एवं शक्ति। बहुत प्यारा चैप्टर है, छोटा सा चैप्टर है, कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी इसको भी निपटाने की। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। तो सबसे पहले आप सबको पता है हमारा चैप्टर चल रहा है कार्य ऊर्जा एवं शक्ति, और इंग्लिश में इसको बोलते हैं वर्क एनर्जी एवं पावर। तो तीन पार्ट हैं इस चैप्टर के, ठीक है। आ, उन चैप्टर्स के तीन पार्ट में सबसे पहले हमारा आता है बेटा कार्य, ठीक है। कार्य के बाद आएगा ऑब्वियसली हमारी ऊर्जा, और ऊर्जा के बाद आएगी हमारी शक्ति। एक लास्ट टॉपिक इसमें और बचेगा बेटा, जिसको अपन बोलते हैं टक्कर, ठीक है। स्टार्ट करेंगे सबसे पहले टॉपिक के साथ, जिसका नाम है कार्य, ठीक है। तीन ही मेन चीजें, चार, तीन भी नहीं, चार मेन चीजें, कार्य, ऊर्जा, शक्ति और टक्कर, ठीक है। उसमें भी ऊर्जा में भी हमें गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा पढ़नी है। स्थितिज ऊर्जा में मेन हमें गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा और एक हमारा स्प्रिंग की ऊर्जा, ये पढ़ना है, ठीक है। ये हमारा चैप्टर बहुत इजी है, छोटा सा चैप्टर है, जल्दी से निपटाते हैं। चलो, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि मैं जो है आ, मस्त जिम विम जा रहा हूँ। तो जिम विम के अंदर देखो मैंने दौड़ना चालू करा है इसके ऊपर, मशीन के ऊपर। यहाँ पे हमारी प्रिंसेस जो है एक गार्डन घास काटने की जो मशीन है, ठीक है, उससे घास काट रही है। ये हमारे बुद्धू राज जो हैं, बुद्धू राज जो हैं वो भी जिम के अंदर खूब एक्सरसाइज कर रहे हैं ना, काफ़ी मतलब मसल्स वसल्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं वो क्या है, कैसे है, वो समझने की आज कोशिश करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले टॉपिक के साथ। और जैसा मैंने आपको बताया ये हमारा चैप्टर का फ्लो है, जो मैंने आपको बताया। सबसे पहले अपन कार्य पढ़ेंगे, ठीक है। कार्य के बाद परिवर्ती बल द्वारा किए गए कार्य के बारे में बात करेंगे, है इसी का ही भाई, ठीक है। फिर जैसा मैंने आपको बोला ऊर्जाएं पढ़नी है, ऊर्जा में भी दो तरीके की ऊर्जा हमें मेनली पढ़नी है, जो यांत्रिक ऊर्जा का पार्ट है। पहला है हमारा गतिज ऊर्जा, उसके बाद स्थितिज ऊर्जा, लेकिन उन दोनों के बीच की एक कड़ी और आती है, वो है कार्य ऊर्जा प्रमेय, जो कि एक्चुअली गतिज ऊर्जा से संबंधित है। इसके बाद अपन यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण का नियम पढ़ेंगे। अच्छा, स्थितिज ऊर्जा में भी दो पार्ट हमको पढ़ने हैं, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा और एक आपकी स्प्रिंग की ऊर्जा। स्प्रिंग की ऊर्जा अति महत्वपूर्ण है क्योंकि नया टॉपिक है।
यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण का नियम, ऊर्जा का ना तो विनाश संभव है ना तो निर्माण, वही पढ़ेंगे। और लास्ट में अपन बात करेंगे शक्ति एवं संघट, संघट को अपन बोलते हैं टक्कर, इंग्लिश में बोलते हैं कोलिजन, उसके बारे में अपने को पढ़ना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बात करूँ तो इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के अंदर कार्य के ऊपर बेसिक क्वेश्चन आता ही आता है एग्जाम में। गतिज ऊर्जा का डेरिवेशन आप लोगों के पा, पास आ सकता है, कार्य ऊर्जा प्रमेय का आ सकता है। स्थितिज ऊर्जा में जो स्प्रिंग वाला पार्ट है, स्प्रिंग की गतिज ऊर्जा, उस वो काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। और इसके अलावा आपके टक्कर के ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस हैं, तो ये जो टक्कर वाला पार्ट है ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने आप लोगों को मार्क करवा दिए हैं। ऑल्दो सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कल कोई मत बोलना सर ने तो ये बोला था कि ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये पढ़ के चले जाए, ऐसा नहीं, हमें फुल चैप्टर पढ़ना है, दो घंटे बैठ के तो पढ़ना है, उसमें भी तुम नहीं पढ़ोगे तो कैसे चलेगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले टॉपिक से, जो कि यांत्रिकी में किए गए कार्य के बाद। अब आप सबको पता है, जैसे मैं आपको बोलूं कि मैं काफी देर से सेलफोन को होल्ड करके खड़ा हूं, तो अगर मैं बोलूंगा कि साइंटिफिकली यानी वैज्ञानिक रूप से मैंने कोई कार्य किया तो आप बोलोगे नहीं करे, नहीं किया, क्योंकि नाइन्थ क्लास में आप पढ़कर आ चुके हो कि कार्य करने के लिए वस्तु में दो चीजों का होना जरूरी है। पहला, उसके ऊपर कुछ ना कुछ बल लगना चाहिए, और दूसरा उसमें कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, कुछ ना कुछ विस्थापन होना चाहिए। अगर दोनों चीजें एक साथ हो रही है तो हम बोलेंगे कि वस्तु ने कुछ ना कुछ कार्य किया है। अगर वस्तु में बल और विस्थापन दोनों एक साथ लग रहे हैं तो उस केस में हम बोलेंगे कि वस्तु ने कोई ना कोई कार्य किया है। जैसे मैं किसी बॉक्स को पुश कर रहा हूं तो पुश करने की वजह से मैंने कुछ बल लगाया, बल लगाने के साथ साथ बॉक्स आगे भी चला, इसका मतलब कुछ ना कुछ कार्य हुआ है। लेकिन मैं फोन को होल्ड करके या पेंसिल को होल्ड करके अगर खड़ा रहूं तो इस पेंसिल में कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ, कोई विस्थापन नहीं हुआ, ऑल्दो मैंने बल लगाया। कैसे? मेरे मस्कुलर बल, बल लग रहा है ना, थोड़ी देर बाद मेरा हाथ दुखने लग जाता है, टीचर पनिशमेंट देती है हाथ ऊपर के खड़े हो जाओ, तो जब आ, हमारे इस टिप तक ब्लड नहीं पहुंच पाता तो हाथ तो पेन करना स्टार्ट कर देता है। तो जब मैंने भी इसको पकड़ के रखा है तो मेरी मस्कुलर एनर्जी तो लग रही है ना, मसल्स कुछ वर्क कर रही है, लेकिन इसमें कोई विस्थापन नहीं हुआ, इसलिए इस केस में कार्य जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप ये बेसिक बात सबको समझ आ गई होगी, जो शायद आपने नाइन्थ क्लास में ऑलरेडी पढ़ ली। अब हम बात करते हैं, हम वस्तु पर कार्य की गणना करने वाले हैं जब जो विस्थापन अपने लगाया है वो बल की दिशा में लगाया है। ये भी आपके नाइन्थ क्लास का ही टॉपिक है। नाइन्थ क्लास से अभी वापस आएंगे अपन इलेवेंथ क्लास पे, तो वहां पे आप लोगों ने पढ़ा है कि जब भी मान लो कि कोई एम द्रव्यमान की एक वस्तु है, तो हम इसको एम द्रव्यमान की एक वस्तु बना देते हैं, तो ये हमारा एम द्रव्यमान की एक वस्तु है। और तुमने क्या करा, तुमने इसकी दिशा में ही, इसकी दिशा में ही बल लगाया और बल लगाने के बाद ये उसी दिशा में विस्थापित हो गई। मान लो तुमने ऐसे बल लगाया और बल लगाने के बाद ये इसी दिशा में विस्थापित हुई, कितनी विस्थापित हुई, एस विस्थापित हुई। तो इस केस में जो किया गया कार्य, जो वर्क डन हुआ है, वो किसके बराबर हो जाएगा, बल गुणा विस्थापन के।
यानी इन सिंपल वर्ड्स हम लिख सकते हैं F इंटू एस, ठीक है ना। ये बचपन से पढ़ा हुआ तुमने फॉर्मूला है, लेकिन इस फॉर्मूले में या ये फॉर्मूला जो है तभी गलत नहीं फॉर्मूला, लेकिन ये फॉर्मूला एक स्पेशल केस है या ये तभी वैलिड है जब आप वस्तु की जिस दिशा में आप बल लगा रहे हो वस्तु उसी दिशा में गति करे या उसी दिशा में उसका विस्थापन हो। जैसे मैंने यहाँ पे बल लगाया और वस्तु उसी दिशा में विस्थापित हो गई। अब मान लो मैंने बल ऐसे नहीं लगा करके कोई कोण बना के लगाया होता तो ऑब्वियसली फिर कुछ बात अलग होती, ठीक है। उस केस में इसके कुछ घटक वटक करने पड़ते, फिर एफ कॉस थीटा मिलता, फिर F cos theta into S लिखते, वो सब बातें जो अभी अपन करने वाले हैं इलेवेंथ क्लास के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो ये सबसे सिंपल केस होता है जब आप वस्तु पे कोई बल लगाते हो तो बल लगाने की वजह से उसमें कोई ना कोई विस्थापन होता है। तो जब मैं बल और विस्थापन को गुणा कर दूं, अगर दोनों सेम ही दिशा में लग रहे हो तो ऐसे कार्य के लिए, ऐसे कार्य इस केस में जो कार्य होगा किसके बराबर होगा, बल इंटू विस्थापन यानी force into displacement F S के इक्वल, ठीक है। आई होप ये बेसिक सी बात भी सबको क्लियर हो गई होगी जो आपने शायद नाइन्थ क्लास में पढ़ी हुई। ये थोड़ा सा तुम्हारे ब्रेन को ना पॉलिश करने के लिए, जो तुम भूल गए हो, कभी पढ़ा था पहले, उसको थोड़ा पॉलिश करने के लिए अपन पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं मेन जो हमारा इलेवेंथ क्लास का पार्ट है, ठीक है। बहुत प्यारा टॉपिक है। देखो हमने बोला इस बार ये वही एम द्रव्यमान की एक वस्तु है बेटा, ठीक है। लेकिन इस बार जो बल लगाया ना, वो बल किस तरीके से लगाया गया है, ये बल मान लो क्षितिज के साथ कुछ ना कुछ कोण बना करके थीटा एंगल पे बल लगाया गया, मतलब बल तो लगाया तुमने, लेकिन क्षितिज के साथ तुमने ना कोई कोण बना दिया, जैसे कि थीटा कोण बना दिया, ठीक है। जैसे कि हमारी प्रिंसेस, नाम है इसका, नाम प्रिंसेस से काम घास काटने का है। मम्मा ने बोला बेटा आज जाके घास काट के बहुत बड़ी हो गई है। वो डोरेमोन में देखता था ना, उसमें उसकी मम्मा उसको सारे दिन बोलती थी कि जाके गार्डन की सफाई कर। तो यहाँ पे भी इसकी प्रिंसेस जो है ना, इसको बोला इसकी मम्मा ने कि गार्डन की जो है सफाई जाके कर, बस उस केस में उसको हाथ से तोड़ना पड़ता था, इसके पास मशीन है, ठीक है। तो अभी जो प्रिंसेस है वो क्या कर रही है, प्रिंसेस जो बल लगा रही है वो ऐसे लगा रही है, लेकिन वस्तु में जो विस्थापन है वो तो इसी दिशा में हो रहा है, यानी विस्थापन की दिशा बल की दिशा से क्या है, बिल्कुल अलग है। तो इस केस में कुछ ना कुछ तो अलग होगा, यानी इस केस में डायरेक्टली मैं F इंटू एस तो नहीं बोल सकता, मतलब कुछ ना कुछ अलग मुझे करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूंगा, मैं बल का वो घटक लूंगा जो कि वस्तु की विस्थापन की दिशा में। मान लो कि तुम बल ऊपर से लगा रहे हो, तो मैं बल के दो घटक कर दूंगा, एक घटक जो वस्तु की विस्थापन की दिशा में लग रहा है और दूसरा घटक जो उसके लंबवत है, ठीक है। तो मुझे बल के उस घटक से मतलब है जो वस्तु की विस्थापन की दिशा में लग रहा है, बस इतना सा हमारा काम है। तो देखो, जिन बच्चों को ये बात डायरेक्टली नहीं समझ आती कि इसके घटक यहाँ से कैसे होंगे या कुछ फील नहीं आ रहा, तो you can do one thing, एक काम कर सकते हो आप लोग कि यहाँ पे आप एक और एकांतर कोण से थीटा कोण यहाँ पे और बना लीजिए, ठीक है ना। देखो एकांतर कोण बन गया। अब आप बल के घटक कर लो बेटा। पहला बल का जो घटक आएगा वो क्या आएगा, पहला बल का घटक यहाँ आएगा जो इसके साथ बन रहा है, ये देखो ये हमारे पास हो गया एफ कॉस थीटा, और एक जो है इसके लंबवत हो गया बेटा ऐसे, बीच में एफ आना चाहिए था, आ गया देखो एफ, तो ये हो गया एफ साइन थीटा। क्योंकि वस्तु जो है उसकी विस्थापन की दिशा इस दिशा में है, मतलब वो इधर जाना चाहती है, तो इसकी दिशा में जो बल लग रहा है, बल का जो घटक लग रहा है वो है एफ कॉस थीटा। यानी इस केस में किए गए कार्य का मान किसके बराबर हो जाएगा, F cos theta into S. और एफ साइन थीटा एक्चुअली क्या करने की कोशिश कर रहा है, इसको नीचे दबाने की कोशिश कर रहा है। खुद सोचो ना, एफ कॉस थीटा इसको आगे पुश कर रहा है और एफ साइन थीटा इसको नीचे दबा रहा है, तो बेसिकली वो आगे जा ही नहीं पा रही है एफ साइन थीटा की वजह से। तो एफ साइन थीटा द्वारा किया गया कार्य जीरो होता है, ठीक है। हमेशा नहीं, हम ऐसा बोलेंगे बल का वो घटक जो वस्तु के विस्थापन की दिशा में हो उसने तो कुछ ना कुछ कार्य किया है, लेकिन बल का वो घटक जो वस्तु के विस्थापन के लंबवत हो उसके द्वारा किया गया कार्य हमेशा कितना होता है, शून्य होता है। ये चीज अपन ध्यान रखेंगे। ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा कॉस ही मिले, हो सकता है साइन भी मिल जाए, हो सकता है साइन भी मिल जाए। जनरल केसेस में कॉस मिलता है क्योंकि कोण हमेशा क्षैतिज के साथ दिया जाता है, लेकिन कोण अगर ऊर्ध्वाधर के साथ दिया जाता तो एफ साइन थीटा हो जाता है, ठीक है। बस इसलिए मैं ये कह रहा हूं, जो घटक वस्तु के विस्थापन की दिशा में हो उसने कार्य किया है, और जो उसके लंबवत हो उसने कोई कार्य नहीं किया है। इसलिए मैं स्पेशली एफ कॉस थीटा और एफ साइन थीटा मेंशन नहीं कर रहा अपनी बात में, ठीक है। लेकिन इन जनरल जो बुक्स में रिलेशन लिखा होता है वो यही होता है, F cos theta into S, ठीक है बच्चों। अब ध्यान से सुनिएगा कि हमने पढ़ा है कि एफ तो एक वेक्टर क्वांटिटी है, मतलब एफ एक सदिश राशि है और एस यानी विस्थापन भी एक सदिश राशि है, और दो सदिश राशि और साथ में बीच में लगा है कॉस थीटा। और याद करो डॉट प्रोडक्ट का कॉन्सेप्ट यानी अदिश गुणा का, जहां पे हमारे पास दो सदिश राशियां होती थी और साथ के साथ कॉस थीटा भी होता था। तो यानी इस केस में मैं इसको लिखूंगा F vector dot S vector. तो यहाँ पे देखो दो सदिश राशियों का अदिश गुणनफल करा है अपन ने, यानी एक अदिश राशि प्राप्त होनी चाहिए। तो कार्य कैसे क्या हुआ, एक कार्य एक अदिश राशि हो गई, कार्य एक अदिश राशि हो गई हमारे लिए। लिख देते हैं कार्य एक ऐसी राशि है, अदिश राशि, ठीक है। यहां से हमें पता पड़ा और जनरल फॉर्मूला आया F vector dot S vector. तो ये तब का केस है जब आप वस्तु के विस्थापन के साथ या क्षैतिज के साथ कुछ ना कुछ कोण बना रहे, ठीक है। जैसे यहाँ पे प्रिंसेस तमन्ना ने जो काम किया है वो एफ की वजह से नहीं होगा, एफ कॉस थीटा की वजह से होगा। क्षैतिज के साथ वो कितना कोण बना रही है मैटर करता है, छोटा कोण बनाएगी ज्यादा काम करेगी, बड़ा कोण बनाएगी कम काम करेगी, क्योंकि कॉस थीटा में थीटा जितना छोटा होता है बेनिफिट उतना ज्यादा होता है, ठीक है। मतलब जैसे थीटा का मान जीरो है तो ऑब्वियसली विस्थापन की दिशा में आ, हमारा बल लग रहा है और काम मैक्सिमम होगा, वर्क मैक्सिमम होगा, ठीक है। लेकिन अगर बल ऐसे लग रहा होता, यानी इसके साथ 90 डिग्री का कोण बना रहा होता, ऑब्वियसली किया गया कार्य जीरो होता, जो मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। आगे बात करते हैं बेटा कार्य के प्रकारों के बारे में। तो तीन तरीके के कार्य हो सकते हैं, धनात्मक कार्य, ऋणात्मक कार्य या फिर शून्य कार्य, जो क्लास नाइन्थ में भी आप लोगों ने पढ़े हैं। धनात्मक कार्य कब होगा? धनात्मक कार्य सिंपल से उस केस में होगा जब आपका विस्थापन की दिशा और बल की दिशा क्या हो, सेम हो, या हम ऐसा बोल सकते हैं कि बल और विस्थापन के बीच में जो कोण है, बल और विस्थापन के बीच में जो कोण है, जो थीटा है वो 90 से छोटा हो, मतलब वो न्यून कोण हो। तो अगर हमारा कोण जो है वो न्यून कोण है तो उस केस में किया गया कार्य जो होगा वो धनात्मक होगा, ठीक है। मतलब अगर आप ये वस्तु है, आप इस पे बल ऐसे लगा रहे हो, क्षितिज के साथ ध्यान रखिएगा, ऐसे लगा रहे हो चलेगा, ऐसे लगा रहे हो चलेगा, मतलब हर केस में जो कोण है वो 90 से छोटा ही, तो उस केस में किया गया कार्य हमेशा धनात्मक होगा। लेकिन अगर आपके कोण का मान, अगर आपके कोण का मान जो है वो 90 से ज्यादा हो गया, मतलब कोण अधिक कोण हो गया, कोण जो है वो अधिक कोण हो गया, तो उस केस में आपका जो किया गया कार्य वो कैसा होगा, ऋणात्मक होगा। मतलब मान लो ये वस्तु ऐसे जा रही थी, आपने जो बल लगाया है वो कुछ जो भी थीटा आप लोगों ने बनाया है क्षितिज के साथ वो कितना है, 90 से ज्यादा है, ठीक है। 90 से ज्यादा का मतलब क्या होगा कि आप वस्तु के विस्थापन की विपरीत दिशा में बल लगा रहे हो, आप वस्तु के विस्थापन की विपरीत दिशा में बल लगा रहे हो, ठीक है। उस केस में, उस केस में ऐसा हो जाएगा, जैसे आपने वस्तु को खींचा कैसे, मान लो वस्तु उधर जा रही है और आपने इधर खींच लिया, देखो क्षितिज के साथ जो आपने कोण बनाया है वो ये वाला लोगे, ये वाला नहीं लोगे, क्योंकि कोण हमेशा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लेते हैं, ठीक है। क्लॉकवाइज में ले लिया तो नेगेटिव लेना पड़ेगा, इसलिए ये वाला जो कोण है साफ साफ आपको दिख रहा है अधिक कोण है, इसलिए इस केस में किया गया कार्य ऋणात्मक होगा। वस्तु जाना आगे चाहती है, तुम खींच पीछे रहे हो यार, तो गड़बड़ तो होनी है ना, इसीलिए, ठीक है। आई होप ये बात सबको क्लियर हो गई होगी। और लास्ट बट नॉट लीस्ट, अगर थीटा का मान 90 डिग्री हो जाए, यानी कोण एग्जैक्टली 90 डिग्री हो जाए, तो उस केस में किया गया कार्य शून्य होता है। इस केस में किया गया कार्य, ठीक है, कार्य शून्य होता है हमेशा। यानी ये बल का वो घटक होता है या बल होता है जो वस्तु के लंबवत लग रहा है। जैसे मान लो वस्तु इधर जाना चाहती है, आप बल ऐसे लगा रहे हो, तो ऑब्वियसली आप एक्चुअली वस्तु को पुश करने की कोशिश कर रहे हो। जब आप वस्तु को नीचे पुश करने की कोशिश करोगे तो ऑब्वियसली वस्तु कैसे चल सकती है यार, उसको तो आप नीचे दबा रहे हो। नीचे दबाने की वजह से इस केस में किया गया कार्य क्या होगा, ऋणात्मक होगा। आई होप इतनी बात सबको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। चलो फिर आगे चलते हैं बच्चों। तो अभी तक अपन ने बहुत फालतू की बातें कर ली, अब मेन कुछ और टॉपिक्स पे आते हैं। हाँ, अब बात करते हैं कार्य की विमा एवं मात्रक के बारे में। कार्य का हमने जो जनरल फॉर्मूला पढ़ा वो पढ़ा एफ एस कॉस थीटा, ठीक है ना। यहाँ से हम लिख सकते हैं सदिश रूप में F vector dot dot S vector, ठीक है। तो अगर मैं इसके आ, मात्रक के बारे में बात करते हैं पहले, तो मात्रक क्या है देखो बहुत ईजी है, बचपन से पढ़ते आ रहे हो तुम तो। इसको न्यूटन में, इसको मीटर में मापोगे तो इसका मात्रक हो गया न्यूटन इंटू मीटर, ये इसका एम के एस मात्रक है। या फिर इसको हम लिख सकते हैं जूल, जूल इसका सी जी एस, जूल इसका ऐसा ही मात्रक है, ठीक है ना। जे का मतलब क्या है यहाँ पे, जूल से, ठीक है। तो जूल इसका ऐसा ही मात्रक है, जो जूल साइंटिस्ट था उन्हीं को श्रद्धांजलि देने के लिए हमने दे दिया, ठीक है। और इसकी डायमेंशन यानी विमा तो यार बच्चे बच्चे के मुंह, रटी हुई होगी। एक चीज और बता देता हूँ, चलो सीजीएस मात्रक वो भी वैसे पता ही होगा तुम लोगों को, चिल्ला चिल्ला के बोल रहे होगे। इसका सीजीएस मात्रक क्या होता है, अर्ग, ठीक है ना। अर्ग इसका सीजीएस मात्रक होता है। और एक अर्ग जो है आपका, यहाँ एक जो जूल है वो 10 की घात 7 अर्ग के बराबर होता है, ठीक है ना। एक जो जूल होता है वो 10 की घात 7 अर्ग के बराबर होता है। आई होप ये बात सबको क्लियर होगी, मैंने पढ़ा रखा है सेकंड चैप्टर में। इसके अलावा अगर मैं इसकी डायमेंशन यानी इसकी विमा के बारे में बात करूं तो न्यूटन की विमा तो आप सबको रटी हुई है, M one L one T minus two. Metre की कितनी हो गई, एल वन, विमा आ गई हमारे पास M one L two T minus two, ठीक है ना। ये इसकी विमा भी हमारे पास आ गई। तो आई होप ये बात भी सबको क्लियर हो गई होगी, बेसिक सी बात है, हमने कहीं ना कहीं पहले पढ़ा है। मेन चीज़ है इसकी विमा, ऐसे ही मात्रक होता है इसका, आ, आपका जो जूल है वो इसका ऐसे ही मात्रक है, अर्ग इसका सीजीएस मात्रक है, और इसकी विमा जो है M one L one T minus two है, ठीक है। आई होप सबको इतनी बात अच्छे से क्लियर हो गई होगी। चलो आगे चलते हैं फिर। अच्छा, एक फर्जी सा क्वेश्चन है, बहुत ही बहुत ही फर्जी। क्या बोल रहा है, एक माली घास काटने की मशीन को 20 मीटर चलाता है, यदि वह 20 किलोग्राम भार लगाते हुए क्षितिज के साथ 60 डिग्री का कोण बनाता है तो उसके द्वारा किए गए कार्य की गणना कीजिए। यहाँ पे माली कोई और नहीं, हमारी प्रिंसेस है, ठीक है। प्रिंसेस घास काटने की मशीन से घास काट रही है और वो जो मशीन है वो क्षितिज के साथ 60 डिग्री का कोण बना रही है, ऐसा उन्होंने बोला, ठीक है। और 20 मीटर तक चल जाती है, 20 मीटर्स।
ठीक है, और 20 किलोग्राम भार, अरे ये बड़ी प्यारी चीज है, इसने बोला 20 किलोग्राम भार, जरा फोकस करके देखो यार, 20 किलोग्राम भार लिखा हुआ है, आपको I guess याद होगा ऐसी चीजों को, यानी इसने कुल मिला के हमें वही दिया है, बल ही दिया है, लेकिन बल दिया है इसने 20 किलोग्राम भार केजीएफ, जिसको किससे गुणा करना पड़ता है 9.8 से, ताकि वो जूल, वो हमारे न्यूटन में कन्वर्ट हो जाए, जूल में नहीं। बड़ी भावनाओं में बह जाते हैं हम भी, जूल तो कार्य किया ना, हम तो बल के बारे में बात कर रहे हैं, तो 196 न्यूटन, ठीक है। सो ये हमारे पास बल का मात्रक हो गया, और सॉरी बल का मान हो गया 196। तो हमें कार्य का मान निकालना है, तो बेटा कार्य कितने के बराबर हो जाएगा, वही एफ एस कॉस थीटा। तो एफ का मान कितना है 196, विस्थापन है 20 और कॉस आ गया 60, ठीक है ना। I hope सबको पता है कॉस नाइन जो 60 डिग्री होता है वो कितना होता है 1/2। इसको सॉल्व करेंगे बेटा, 10 आया और सॉल्व किया तो कितना आया 1960 हमारा जूल में, ठीक है ना। बिल्कुल फर्जी क्वेश्चन था, कुछ भी नहीं था, बस मेन चीज फोकस करने वाली बात यह थी कि 20 किलोग्राम भार लिखा हुआ है, बाकी तो सारी बातें सेम ही है। बस एक चीज ध्यान रखना कि उसने जो कोण दिया है ना वो क्षितिज के साथ ही हो। अगर कोण ऊर्ध्वाधर के साथ दिया हुआ होता ना तो 90 में से माइनस करना पड़ता। फिर कह रहा हूं बहुत अच्छे से, अगर क्षितिज के साथ कोण दिया हुआ तो कोई समस्या नहीं, आराम से हो जाएगा। लेकिन अगर ऊर्ध्वाधर के साथ उसने कोण दे दिया तो उस केस में उसको 90 में से माइनस करना पड़ता है। ये चीज ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। चलो मैं साइड में आप लोगों के लिए नोट के नाम पे लिख देता हूं, है ना, कोण के बारे में नोट है। क्षितिज के साथ हो एज इट इज ले लो, है ना, एज इट इज जो है वो ले लो। मान लो कोण थीटा दिया हुआ है तो थीटा ही लेंगे, और ऊर्ध्वाधर के साथ दिया हुआ है ना तो उस केस में जो भी कोण आ रहा है उसको 90 में से माइनस करेंगे। मान लो ये बोलता ऊर्ध्वाधर के साथ 60 डिग्री का कोण बना रहा है तो मैं उसको 90 में से पहले माइनस करता और लिखता उसका मान 30 डिग्री, गलती से भी गलत ना करें, ठीक है। चलिए, अरे एक और क्वेश्चन, चलो ये भी देख लेते हैं NCERT का। ये तो एक साइकिल चालक साइकिल को 10 मीटर की दूरी पर रोकता है, इस दौरान रोड पर उसने 200 न्यूटन का बल लगाया जो कि गति के विपरीत दिशा में था। मतलब रोकने के लिए ऑब्वियसली उसने द, क्या बोलते हैं जो बल लगाया 200 न्यूटन का, वो गति की विपरीत दिशा में लगा, ऑब्वियसली बात है, वो आगे जाना चाहता है, रोकेगा तो बल तो पीछे लगेगा। तो रोड द्वारा साइकिल पर किया गया कार्य, रोड ने साइकिल पर कितना काम किया। अब देखो रोड ने साइकिल पे कितना काम किया, कितना काम किया भाई, कार्य के लिए बल इंटू विस्थापन, ठीक है, और ऑब्वियस सी बात है, बात है, बात है, बात है, रोड ने साइकिल को रोकने में हेल्प करी, इसका मतलब हम माइनस लगाएँगे। ठीक है, और 200 न्यूटन का बल लग रहा है और 10 मीटर का विस्थापन है, तो आंसर आ जाएगा माइनस का 2000 जूल। और इसके बाद बोला साइकिल द्वारा रोड पे कितना काम किया गया, साइकिल ने रोड पे कितना काम किया, 2000 नहीं जीरो, क्योंकि रोड में कोई विस्थापन हुआ ही नहीं, रोड तो अपनी जगह ही है, तुम रोड को थोड़ा खसका लोगे। इसका मतलब दूसरे वाले का आंसर हो जाएगा जीरो, क्योंकि विस्थापन इस केस में जीरो है। अपन लिखेंगे विस्थापन क्या है, जीरो, इसलिए इसलिए हमने बोला किया गया कार्य भी जीरो होगा। ठीक है, बाकी साइकिल आगे चल रही है, रोड पीछे पुश कर रही है, इसलिए किया गया कार्य ऋणात्मक था। ठीक है, आप यहाँ ऐसे समझ सकते हो कि कॉस 180 बनेगा, वस्तु आगे जाना चाहती है लेकिन बल पीछे की तरफ लग रहा है, और कोण फिर 180 का बन गया। देखो ना, ये आपकी साइकिल, साइकिल वाला, और ये उसका हैंडल वैंडल, और ये उसका सर है ना, बाल शाल, और ये उसने पकड़ा हैंडल, पैडल चला रहा है इस तरीके से, तो ये जा रहा आगे लेकिन बल लग रहा है पीछे, रोकने के लिए तो पीछे लग रहा है, इसलिए इसमें कोण कितना बना 180, और कॉस 180 कितना होता है माइनस एक, इसलिए यहाँ तो डायरेक्टली फॉर्मूले से करो एफ एस कॉस थीटा से, तो थीटा का मान 180 रखना पड़ेगा, ये तो माइनस लगा दो, एक ही बात है। ठीक है, दोनों में से कुछ भी कर सकते हो, एक साथ मत कर देना, दोनों में से कोई भी एक चीज। चलिए अब हम बात करते हैं बच्चों परिवर्ती बल द्वारा किया गया कार्य। परिवर्ती बल का मतलब क्या होता है कि बल बार बार चेंज हो रहा है। अभी तक जिन बलों के बारे में अपन बात कर रहे थे ना, बल क्या थे, नियत थे, कुछ भी चेंज नहीं हो रहा था। बल लग रहा है, इतना विस्थापन हो रहा है, बल 20 न्यूटन का, 30 न्यूटन का, 50 न्यूटन का लग रहा है, तो कितना कार्य किया, कुछ नहीं, बल विस्थापन कॉस थीटा खत्म। लेकिन अगर बल ही बार बार चेंज हो रहा हो तो, तो क्या करेंगे उस केस में हम एक दूसरे फॉर्मूले की मतलब इजाद करेंगे। बेसिकली इस केस में क्योंकि आपका बल बार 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 चेंज हो रहा है, तो अगर मैं बल और विस्थापन के बीच में कर्व ड्रॉ करूँगा, जैसे मैंने यहाँ पे कर रखा है, NCERT का ही फिगर है ये, ये रहा बल और ये रहा आपका विस्थापन, ठीक है ना, दिस इज योर डिस्प्लेसमेंट। और हमने क्या करा, हमने दो अलग-अलग पॉइंट फिक्स कर लिए, भाई मुझे दो अलग-अलग पॉइंट चाहिए जहाँ पे मुझे विस्थापन निकालना, एक है x1 और दूसरा हमारे पास x2। इसको रब करके मैं x2 प्रॉपर तरीके से लिख देता हूँ तो आप लोगों को फील आ जाएगा। इसको हटाओ, x2 अच्छे से नहीं दिख रहा ना, हट गया, अभी लिख देते हैं इसके ऊपर x2, है ना, अब दिख रहा है। तो मान लो मुझे x1 से x2 तक कार्य करना है और मैंने बल और विस्थापन, विस्थापन और बल के बीच में कर्व ड्रॉ कर रखा है, और जो बल है देखो बार बार चेंज हो रहा है, कभी बढ़ रहा है, कभी कांस्टेंट हो जाता है, फिर घट रहा है, मतलब what ever it is, basically बल बार बार चेंज हो रहा है। तो हम क्या करेंगे इस केस में, हम पहले तो बहुत छोटे से विस्थापन के लिए कार्य निकालेंगे, जैसे dx विस्थापन है और बल कितना लग रहा है इसके कॉरस्पॉन्डिंग fx। तो मैंने बोला किया गया कार्य है क्योंकि छोटा सा बल है, तो F into D X, F into D X, F into D x, या in proper way you can write it as F vector dot D X vector ना। अच्छा तो यही रहेगा कि अच्छे से लिखूं मैं, हमें कॉस थीटा तो पता नहीं अभी, F vector dot D X vector. लेकिन मुझे तो उसका x1 से x2 तो कार्य निकालना है, तो मैं दोनों तरफ समाकलन कर दूंगा। तो दोनों ओर समाकलन करने पर, दोनों ओर समाकलन करने पर, ठीक है, dw is equals to F vector dot dx vector, और कार्य जो है वो कहां से कहां तक किया जा रहा है, x1 से x2 तक। जो समाकलन है वो x की टर्म में लग रहा है, मतलब x के सापेक्ष हो रहा है, तो लिमिट्स भी उसी के लगेगी। ये आ गया हमारे पास कार्य। यहां इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, सिर्फ w बराबर, क्योंकि dw जो d है वो इंटीग्रेशन को काट देता है, तो हमारे पास कार्य कितना आ गया, F vector dot dx vector from x1 to x2। तो अगर आपका जो बल है वो बार बार चेंज हो रहा हो विस्थापन के अकॉर्डिंग, तो हम उसका समाकलन कर देंगे x1 से x2 तक, ठीक है, x1 से x2 तक। एक एग्जांपल दे देता हूं, मान लो किसी वस्तु पर जो बल है वो कुछ इस तरीके से चेंज हो रहा है, विस्थापन के साथ चेंज हो रहा है, जैसे जैसे x वेरी कर रहा है वैसे वैसे बल भी वेरी कर रहा है, है ना। मान लो कि है ना, एक एग्जांपल दूं अगर आपको कि आपको यहाँ से ना स्टेशन जाना है, ठीक है, आ, पहले मतलब फ्लैट रोड है, फिर चढ़ाव आया, फिर फ्लैट रोड आया, फिर चढ़ाव आया, फिर फ्लैट रोड आया, तो बेसिकली आपका बल जो है ना बार बार वेरी करेगा। क्यों? क्योंकि आपको फ्लैट रोड पे चलाने के लिए कम बल लगाना पड़ रहा है, फिर चढ़ाव आया ज़्यादा बल लगाना पड़ेगा, फिर फ्लैट रोड आया कम बल लगाना पड़ेगा, फिर चढ़ाव आया, फिर बार बार, मतलब बेसिकली एक्स के यानी विस्थापन के साथ साथ आपका बल क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, उस तरीके के प्रॉब्लम्स के लिए। और मान लो मुझे x1 बराबर दो मीटर से x2 बराबर तीन मीटर तक कार्य निकालना है, और मैंने बोला अच्छा इस केस में थीटा मेंशन नहीं हो, बाय डिफॉल्ट उसको कॉस थीटा को वन मान लेते हैं, मतलब थीटा का मान जीरो मान लेते हैं। तो अगर हमें थीटा मेंशन नहीं हो तो सीधा सीधा फॉर्मूला क्या लिखेंगे, F D X X one से एक्स टू एक्स प्लस वन दो से लेके तीन, और इसका समाकलन कर देंगे। समाकलन करना मैंने आपको सिखा रखा है, तो वो आप करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। इस तरीके की प्रॉब्लम्स के साथ डील इस तरीके से हम कर सकते हैं, ठीक है। आई होप सबको क्लियर है। अदरवाइज हम बोल सकते हैं कि जो बल और विस्थापन के बीच में जो अपन ने कर्व ड्रॉ करा है उसका वक्र से परिबद्ध क्षेत्रफल, उसका वक्र से परिबद्ध क्षेत्रफल ये, ये आपको कार्य देगा। वक्र से परिबद्ध क्षेत्रफल ये आपको क्या देगा, ये आपको कार्य देगा, ठीक है, ये आपको कार्य देगा, ये चीज ध्यान रखिए। ओके चलिए, तो इस पे एक बहुत ही फर्जी सा क्वेश्चन है जिसके लिए अपने को कार्य की गणना करनी। अच्छा, कार्य में एक चीज ध्यान रखनी है, जैसे अगर यहाँ पे नेगेटिव फोर्स लग रहा है तो कार्य भी नेगेटिव ही लेंगे, ऐसा नहीं आप अपनी इच्छा से पॉजिटिव ले लें। तो अगर नेगेटिव है कार्य तो नेगेटिव करेंगे, पॉजिटिव तो पॉजिटिव। तो इस केस में कार्य निकाल, कुछ नहीं करना, अंडर का एरिया निकाल दो, मतलब इसका वक्र से परिबद्ध क्षेत्रफल। और देखो अगर मैं इस वाले पार्ट के बारे में बात करूंगा तो आपको दिख रहा है एक आयत, आयत में कितना हो गया, आ, ये हो गया हमारे पास दो माइनस एक एक है ना, और ऊंचाई कितनी है इसकी दस, पहला पार्ट प्लस, क्योंकि धनात्मक में। एक और वापस देखो ट्रिपीजियम दिख रहा है, समलंब चतुर्भुज, दो समान, एक बट्टा दो इंटू समांतर भुजाओं का योग, क्या क्या समांतर भुजा है, दस और पंद्रह, दस और पंद्रह, दो समांतर भुजाएं दिख रही है, तो दस प्लस पंद्रह, एक बट्टा दो इंटू समांतर भुजाओं का योग गुणा उनके बीच की दूरी या ऊंचाई, ऊंचाई क्या ही रही, ऐसे यहां से निकलेगी ऊंचाई ऐसे, है ना, पीछे में से आगे को माइनस कर दो, तीन में से दो को माइनस कर दो, एक आ जाएगा। तो इस, हमारे पास इस केस में कितना आया, वन ऊंचाई, ठीक है, प्लस वापस धनात्मक क्योंकि पॉजिटिव है, तो एक बटा दो, अब त्रिभुज है ना इसलिए, आधार कितना है इसका, चार माइनस तीन एक, ऊंचाई कितनी है पंद्रह। अब आया बात पकड़ में, है ना, तो ये नेगेटिव वाला पार्ट है, तो नेगेटिव में नेगेटिव करेंगे तो लगाएंगे माइनस हाफ, विस्थापन वही पांच माइनस चार एक, और ऊंचाई वही इस बार क्या है, ये बेटा माइनस का पंद्रह है ना, दस नहीं मानना, थोड़ा आ, मानता हूं कि ग्राफ प्रॉपरली क्लियर नहीं होगा इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि ये जो है हमारा पंद्रह है, ठीक है। इस केस में देखो बस जोड़ दो, ऐड कर दो सबको, तो दस प्लस दस और पंद्रह कितना हुआ, पच्चीस बटा दो, और प्लस पंद्रह बटा दो और माइनस पंद्रह बटा दो। मर गया। पंद्रह बटा दो से माइनस पंद्रह बटा दो कैंसिल। दस प्लस पच्चीस बटा दो का मतलब होता है बेटा बारह पॉइंट पांच। सॉल्व करेंगे बारह पॉइंट पांच आएगा, नहीं तो आप दशमलव की बजाय फ्रैक्शन में भी छोड़ सकते हो, मतलब बट्टे बट्टी में कितना आया बाईस पॉइंट पांच, और जूल लगाना ना भूले, ठीक है ना। ऐसा क्वेश्चन नीट में आया हुआ है, नीट में आया हुआ प्रॉब्लम ऐसा, नीट या जेई में आ जाएगा, ठीक है। ऐसे बेसिक बेसिक से प्रॉब्लम वो दे देते हैं, ठीक है। आई होप सबको इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है बच्चों। चलो फिर अपन आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। अब आप मत बोलना सर आप तो भगा रहे हो, सर ट्रेन भगा रहे हो यार, दो घंटे में चैप्टर खत्म करना है, सोचो तो ट्रेन भगानी पड़ेगी थोड़ी। चलो अब हम बात करते हैं बेटा, कार्य वाला पार्ट हमारा एक्चुअली खत्म हो गया है। अब हम बात करते हैं ऊर्जा के बारे में। तो बचपन से तुम बहुत सारी चीजें पढ़ के आए हो ऊर्जा के बारे में। ऊर्जा क्या होती है? किसी भी वस्तु के कार्य करने की क्षमता। क्या है इसका मतलब? जैसे मैंने खाना खाया, आज सुबह मस्त मैंने खाना वाना खाया, अब मैं चिल्ला रहा हूँ, बहुत बोल रहा हूँ, बहुत जोर जोर से बोल रहा हूँ, फिर रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो मैंने कुछ खाया, खाने की वजह से इसमें मेरे में आज कुछ ऊर्जा आई। तो ऊर्जा का मतलब क्या है? कोई ऐसी चीज जो मुझे कार्य करने की क्षमता प्रदान कर दे। मतलब मैंने जो खाया उसकी वजह से मैं बोल पा रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं उस खाने ने मुझे कुछ ना कुछ ऐसा दिया जिसकी वजह से मैं कार्य कर रहा हूँ। मेरे ज-, अ, मैं बोल रहा हूँ तो मुंह चल रहा है, मुंह चल रहा है, तो कुछ ना कुछ कार्य हो रहा है, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं मेरे मुंह चल रहे हैं, जबड़े चल रहे हैं, विस्थापन हो रहा है, बल लग रहा है, ठीक है, सब हो रहा है, आपको आवाज़ भी आ रही है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, हमने जो करा, मतलब मैंने जो खाया उससे मुझे कुछ ऐसा मिला जिसकी वजह से मैं कार्य कर पा रहा हूँ, मैं हाथ हिला पा रहा हूँ या बोल पा रहा हूँ या लिख पा रहा हूँ। वो सब किस वजह से? क्योंकि मैंने कुछ खाया और मुझे उससे कुछ मिला। वो क्या था? ऊर्जा। तो किसी भी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को बोलते हैं उसकी ऊर्जा, कि भाई मतलब उसके पास काम को करने की कितनी कैपेसिटी है। तो कहां से आएगी उसके पास वो कैपेसिटी? अगर उसके पास कोई ऊर्जा है। डैम में पानी भरा हुआ था, छोड़ते ही गेट खोलते ही पानी नीचे बहा। क्यों? क्योंकि उसके पास कोई ना कोई ऊर्जा थी जिसकी वजह से उसने कार्य किया। एक बॉल थी, बॉल को यहां रख दिया टेबल पे, टेबल हटा दी, बॉल कहां जाएगी? नीचे। क्यों जाएगी? क्योंकि उसके पास कुछ ना कुछ ऐसा था जिसकी वजह से उसने कार्य किया। ऊर्जा क्या होता है? कार्य करने की क्षमता। ये सब आप बचपन से जानते हो। अब तुम्हारे सिलेबस में दस अलग-अलग तरीके की ऊर्जाएं दे रखी हैं, ठीक है, बहुत सारी ऊर्जाएं दे रखी हैं। केमिकल एनर्जी दे रखी है, रासायनिक ऊर्जा दे रखी है, थर्मल एनर्जी दे रखी है, थर्मल ऊर्जा दे रखी है, ठीक है ना, और भी बहुत अलग-अलग तरीके की ऊर्जाएं दे रखी है, लेकिन वो टॉपिक मैं नहीं पढ़ाऊंगा, साफ बोल रहा हूँ, वो आपको खुद पढ़ना है क्योंकि थियोरी है। हम सिर्फ एक स्पेशल प्रकार की ऊर्जा के बारे में बात करेंगे जिसको अपन यांत्रिक ऊर्जा बोलते हैं, मैकेनिकल एनर्जी, है ना, उसको क्या बोलते हैं? मैकेनिकल एनर्जी। अब जो मैकेनिकल एनर्जी यानी यांत्रिक ऊर्जा है वो दो तरीके की होती है, बचपन से सब जानते होंगे। पहला है गतिज ऊर्जा जिसको अपन क्या बोलते हैं, काइनेटिक एनर्जी, और दूसरा स्थितिज ऊर्जा, जिसको हम बोलते हैं पोटेंशियल एनर्जी। तो इनके बारे में अपने को डिटेल में पढ़ना है, काइनेटिक और पोटेंशियल, बस यही मेन है, ठीक है। इस पोटेंशियल में भी बहुत तरीके की होती है, बहुत सारे अलग-अलग तरीके की होती है। उसमें से मुझे कौन सा पढ़ना है, तो गुरुत्वीय, और एक अपने को पढ़ना है स्प्रिंग। एक और आएगी स्थिर वैद्युत की, वो अपन नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, मतलब क्लास ट्वेल्थ में, ठीक है। तो ये है सारी कहानी स्थितिज ऊर्जा के बारे में, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा और स्प्रिंग की स्थितिज ऊर्जा, ठीक है, ये दोनों अपने को पढ़ना है। चलो आई होप ये सबको क्लियर हो गया होगा। तो आगे चलते हैं, बात करते हैं हमारी गतिज ऊर्जा के बारे में। तो सब जानते हो बचपन से गतिज ऊर्जा क्या होती है। अगर किसी के पास कोई वेग है तो उसके पास काम करने की कोई क्षमता है। कैसे आई? क्योंकि उसके पास कुछ ना कुछ वेग है, ठीक है। तो वस्तु के वेग के कारण उसमें जो एनर्जी होती है, वस्तु के वेग के कारण उसमें जो एनर्जी होती है उसको अपन क्या बोलते हैं, उसकी गतिज ऊर्जा बोलते हैं, ठीक है। वही बात लिखा है, उसकी गति की वजह से रिवर फ्लो कर रही है, जाके खड़े हो जाओ सामने, बाहर ले जाएगी बेटा, तेज बह रही है तो, नहीं तो खड़े रहने के लिए भी कुछ ना कुछ तुम्हें बल लगाना पड़ रहा है ना स्टेबल रहने के लिए। क्यों? क्योंकि उसके पास कोई एनर्जी है जो तुम्हें टकरा टकरा के दूर भेजने की कोशिश कर रही है, है ना। उसके बाद जो एनर्जी है वो टकराने से कार्य में कन्वर्ट होती है और आपको पुश करती है पीछे, और उस पुश को रोकने के लिए आप सीधे खड़े होने के लिए कुछ ना कुछ बल लगा रहे हो। तो जब वो रिवर फ्लो कर रही है तो फ्लो करने की वजह से, उसकी गति की वजह से उसमें कोई ना कोई एनर्जी है, जिसको अपन क्या बोल रहे हैं, गतिज ऊर्जा बोल रहे हैं। मैं भाग रहा हूँ, पास कोई एनर्जी, तभी तो कार्य हो रहा है, तो वो एनर्जी कौन सी है, गतिज ऊर्जा है, ठीक है। कोई भी गतिशील वस्तु कार्य कर सकती है, उसके द्वारा विराम में आने से पूर्व किया गया कार्य उसकी गतिज ऊर्जा के बराबर होता है। ये अपन कार्य ऊर्जा प्रमेय में पढ़ेंगे कि भाई मान लो कि कोई बच्चा जो है दौड़ना स्टार्ट करता है, तो जब तक वो विराम में नहीं आ जाता उस टाइम तक उसने जितना काम किया वो उसकी गतिज ऊर्जा के बराबर होता है, ठीक है। ऐसा हम आगे पढ़ेंगे कार्य ऊर्जा प्रमेय। तो आई गेस सबको इतनी बात तो क्लियर हो ही गई होगी। अब इसका जो बेसिक फॉर्मूला तुम लोगों ने पढ़ा है सबने, हाफ एम वी स्क्वायर, ये अपने को डिराइव करना है। वैसे इसका जनरल फॉर्मूला नहीं है, क्योंकि जनरल फॉर्मूला क्या होता है, V square minus U square, ठीक है ना। ये है इसका general formula. This is the general expression for kinetic energy, मतलब गतिज ऊर्जा के लिए जनरल सूत्र यही है, ठीक है। कभी-कभी कुछ इंग्लिश में ज्यादा हो जाता नहीं। <laughs> चलो, तो हम गतिज ऊर्जा के लिए सूत्र व्युत्पन्न करने वाले हैं, ठीक है, डिराइव करने वाले हैं। तो देखो क्या है, बिल्कुल सिंपल फर्जी सा डेरिवेशन है, <laughs> बिल्कुल फर्जी इसमें। तो हमारे पास एक बॉल है, बॉल पहले कितने वेग से चल रही थी, यू वेग से चल रही थी। तुमने उसको कुछ धक्का दिया, तुमने किक मारा, किक मारा, किक मारते ही तुमने बल लगाया है, ठीक है। बल लगाने के बाद उसमें कुछ ना कुछ विस्थापन हुआ एस। बॉल का द्रव्यमान कितना था, एम। अब बल लगाने की वजह से कुछ ना कुछ त्वरण भी उत्पन्न हुआ होगा, ऑब्वियस ही बात है। तो, तो त्वरण उत्पन्न हुआ इसमें ए, जिसकी वजह से इसका वेग कितना हो गया वी। अब जो जो मुझे पता है मैं आपको बता देता हूँ। मुझे पता है बॉल का द्रव्यमान कितना था, मुझे पता है बॉल का प्रारंभिक वेग कितना था, वो है यू। मुझे पता है बॉल का अंतिम वेग कितना है। ना मुझे बल पता है, ना मुझे विस्थापन पता है, ना मुझे त्वरण पता है, ना मुझे समय पता है, मुझे कुछ भी नहीं पता एक्सेप्ट थ्री क्वांटिटीज, हमारा द्रव्यमान, दूसरा उसका प्रारंभिक वेग और तीसरा उसका अंतिम वेग। तो यहाँ पे u जो है वो मुझे पता है, वो है हमारा प्रारंभिक वेग, और v क्या है इसका अंतिम वेग, है ना, और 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 m इसका द्रव्यमान। ये तीन चीजें पता है बस, ठीक है ना, बस और कुछ नहीं पता। अब मैं क्या करूंगा, मैं इसके लिए स्थिति ऊर्जा का एक्सप्रेशन निकालूंगा। मैंने बोला किसी भी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं, तो मैं कार्य से ही ऊर्जा की गणना करने वाला हूं। तो W बराबर एफ एस कॉस थीटा। अब भाई जब तुमने बल लगाया उसी दिशा में विस्थापन हुआ, विस्थापन हुआ तो थीटा का मान जीरो हो गया और कॉस जीरो का मान एक होता है, इसलिए उसको नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा। कॉस थीटा का मान वन है और थीटा का मान जीरो डिग्री है, ठीक है ना। तो इस वाले पार्ट को हम स्किप करके लिखेंगे सीधा सीधा एफ एस। समस्या यह है कि मुझे तो एफ इंटू एस भी नहीं पता, ये पता है इस वस्तु का द्रव्यमान एम है, ये नहीं पता कि इसमें कितना विस्थाप त्वरण उत्पन्न हुआ या कितना विस्थापन उत्पन्न हुआ। एम पता है, ए एस नहीं पता, तो ए एस निकालना पड़ेगा यू और वी की टर्म्स में। देखो ए पता है, एस पता है, नहीं सॉरी ए नहीं पता, एस भी नहीं पता, यू और वी पता है। तो गति के तृतीय समीकरण का यूज करूंगा मैं, v square is equal to U square plus two A S. तो मुझे ए एस निकालना है, तो देखो इन भैया को इधर ले आओ, ये हो गया v square minus U square equals to two A S, ठीक है, और ये टू चला गया डिवाइड में, तो हमें ए एस का मान मिल गया वी स्क्वायर माइनस का यू स्क्वायर अपॉन टू।
ठीक है ना। ये सारी कैलकुलेशन कर कुराने के बाद बस इसको यहाँ पर रख दो। क्या मिला मुझे? मुझे मिला M V square minus U square upon two. तो ये हमारे पास गतिज ऊर्जा का सूत्र आ गया है। ये जो किया गया कार्य है यही गतिज ऊर्जा के बराबर है, ऐसा हमारा जो कार्य ऊर्जा प्रमेय है यानी वर्क एनर्जी थ्योरम है वो बोलती है, जो अभी अपन पढ़ने वाले हैं कि कार्य किया गया कार्य जो होता है वस्तु की गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है, वो डेरिवेशन भी यही है। ठीक है, तो हमारे पास गतिज ऊर्जा का जो है सूत्र आ गया M V square minus U square upon two. General case के बारे में बात करो जो तुम पढ़ते आए हो, वो क्या है हमारे पास, अगर यू जीरो के बराबर हो गया सूत्र कितना हो जाएगा, था हमारे पास half M V square minus U square. अच्छा, गतिज ऊर्जा है, इंग्लिश में इसको काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं, काइनेटिक एनर्जी, इसलिए इसको हम लिख रहे हैं हम के ई। क्या लिख रहे हैं इसको, K E. K E stands for kinetic energy, या कहीं कहीं शॉर्ट में सिर्फ के लिख दिया जाता है। ठीक है, तो इस केस में काइनेटिक एनर्जी यानी गतिज ऊर्जा हो गई half M V square minus zero का स्क्वायर, ये हमें देगा हाफ एम वी स्क्वायर। ये हमारे पास गतिज ऊर्जा का सूत्र आ गया। ठीक है, ये आ गया हमारे पास। तो आई होप सब बच्चों को इतनी बात क्लियर हो गई होगी। अब इसी से रिलेटेड एक चीज और है, वो है हमारी, अच्छा पहले ये देख लेते फिर कार्य ऊर्जा प्रमेय में भी चल जाएंगे। तो गतिज ऊर्जा और संवेग में रिलेशन चाहिए। गतिज ऊर्जा मतलब काइनेटिक एनर्जी और संवेग मतलब मोमेंटम यानी पी। इनमें एक रिलेशन चाहिए कि इनमें रिलेशन क्या आएगा, संबंध क्या आएगा। ठीक है, देखो बहुत आसान है। पी क्या होता है, एम इंटू वी। गतिज ऊर्जा क्या होती है, general expression half M V square. Short form में इसको सिर्फ के लिख रहा हूं मैं ताकि थोड़ा इजी हो जाए। तो के यानी गतिज ऊर्जा का माना है हाफ एम वी स्क्वायर। मुझे क्या करना है, एनी हाउ इसको इसमें कन्वर्ट करना है। मैंने लिखा K is equals to half M V square. अब दो ऑप्शन है, यहां तो मैं v हटा दूं यहां से, है ना, v और हाफ हटा दूं, या फिर मैं एक काम करूं, मैं m से ऊपर नीचे गुणा कर दूं। तो मैं क्या करूंगा, m से गुणा भाग करूंगा। क्यों कर रहा हूं मैं, ताकि mv का स्क्वायर बन जाए। देखना अभी क्या होगा, ऐसा करते ही हमें मिला half m square v square, क्योंकि m से गुणा किया था, और नीचे m। कर सकते हैं, मैथमेटिक्स बोलती है ऐसा। अब देखो ऊपर वाली टर्म को मैं क्या लिख सकता हूं, एम वी का स्क्वायर, और नीचे क्या लिख सकता हूं मैं, m। ठीक है, m इंटू वी क्या बन गया, p, तो p का स्क्वायर अपॉन टू एम।
इसको यहाँ ले जाओ तो two M K is equals to P square. तो यहाँ से एक मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि जो पी है वो रूट में टू एम के के इक्वल है, ठीक है ना। जो पी है वो रूट में टू एम के के इक्वल है, ठीक है। या फिर directly P square equals to two A two M K है। अब एक क्वेश्चन आप लोगों के दिमाग में आएगा, सर ऐसा कर देते तो sir, sir half M V को अलग कर देते, वी को अलग कर देते, सर ये बन गया हमारा पी, ये बन गया हमारा वी, क्या मैं ऐसा नहीं लिख दूँ P is equals to two K upon V? Sir ये भी तो करेक्ट है ना ही भगवान, ना ही गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि वस्तु का वेग तो समय के साथ बार बार चेंज हो सकता है, द्रव्यमान नहीं, द्रव्यमान कांस्टेंट है। तो जो कांस्टेंट क्वांटिटी होती है ना उससे हम गुणा भाग कर सकते हैं। जो वेरिएबल होती है, जो बार बार परिवर्तित होती है ना, उसको हम मतलब उसको इस तरीके से गुणा भाग नहीं कर सकते अपन। तो यहाँ पे क्योंकि v बार बार चेंज हो रहा था ना, इसलिए हमने v को नहीं लिया, हमने m से गुणा भाग किया क्योंकि m एक हमारी कांस्टेंट क्वांटिटी है, इसलिए हमने m से गुणा भाग किया। तो ये रिलेशन हमारे पास आया, ठीक है। रिलेशन काफी जगह आपकी हेल्प करेगा, तो याद रखना है और ऐसा नहीं करना है एग्जाम में, जैसा मैंने आपको बताया, ठीक है। आई होप सबको क्लियर है। यहाँ से एक जो अच्छी इंपॉर्टेंट चीजें निकल के आ रही है, जैसा कि इसको देखें आप, गतिज ऊर्जा अगर इस रिलेशन को है, गतिज ऊर्जा पी स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और मैंने आपको पहले बताया है अगर कभी भी ऐसा हो तो दो अलग-अलग गतिज ऊर्जाओं के लिए दो अलग-अलग संवेग मिल सकते हैं। मान लो आपको एक स्कूल में एग्जाम क्वेश्चन आया, मतलब स्कूल के पेपर में, कि भाई वस्तु की गतिज ऊर्जा इतनी थी, बाद में इतनी हो जाती है, पहले संवेग इतना था, बाद में बताओ बाद में संवेग कितना होगा, इसका यूज करेंगे, ठीक है, ये हो जाएगा आंसर। तो आई होप सबको क्लियर हो गया होगा। ये एक्स्ट्रा ज्ञान था, एक्स्ट्रा ज्ञान, एक्स्ट्रा ज्ञान आपकी इच्छा हो तो पढ़ो, नहीं इच्छा हो तो मत पढ़ो, ठीक है बच्चों। तो आई होप यहाँ तक सबको क्लियर हो गया होगा। चलते हैं अब नेक्स्ट टॉपिक पे। चलो बच्चों, तो अब अपन आगे चल रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखिए हमारा क्या है, कार्य ऊर्जा प्रमेय। देखो वैसे मैं आप सबको ऑलरेडी भी बता चुका हूं कि जब भी आप किसी वस्तु पर कोई बल लगाते हो तो कार्य होता है। कार्य की वजह से क्या होगा, उसकी जो गतिज ऊर्जा उसमें परिवर्तन आएगा, मतलब कहीं ना कहीं उसका वेग क्या होगा, चेंज होगा, हो सकता है बढ़ रहा हो, हो सकता है कम हो रहा हो। तो कार्य ऊर्जा प्रमेय अपने को क्या बोलती है कि किया गया कार्य जो होता है, जो आप किसी वस्तु पर करते हो, वो उसकी गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है। मैथमेटिकल हम इसको ऐसा लिख सकते हैं कि किया गया कार्य W जो है वो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन यानी डेल के ई के इक्वल होगा। तो जो मैंने पहले किया था वो भी यही करा था और बोला था क्या W जो है वो किसके बराबर है? Half M V square minus half M U square. यहाँ जिसको हमने लिखा था half M V square minus U square, बस उसी को एक्सपेंड करके लिख दिया अपन ने half M V square minus half M U square, और यही क्या था? कार्य के बराबर था। ठीक है, तो इसको हम बोल सकते हैं अंतिम गतिज ऊर्जा, इसको बोल सकते हैं हम प्रारंभिक गतिज ऊर्जा। तो अंतिम को हम लिख रहे हैं बेटा के एफ से, के एफ का मतलब हुआ फाइनल, फाइनल काइनेटिक एनर्जी, हिंदी में अंतिम गतिज ऊर्जा। ठीक है, इसी तरीके से के आई का मतलब इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, जिसको अपन बोल रहे हैं प्रारंभिक गतिज ऊर्जा। आई होप ये बात सबको क्लियर होगी। सो दैट मीन्स ये हमारा हाफ एम एम वी स्क्वायर जो ये फाइनल है और ये हमारा इनिशियल। सो हमारी जो किया गया कार्य है वो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर आ जाएगा। आई होप सबको इतनी बात क्लियर होगी। तो यही हमारा बोलता है कार्य ऊर्जा प्रमेय। ठीक है, चलो फिर अपन आगे चलते हैं बच्चों। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है, क्योंकि हम अब गतिज ऊर्जा वाला टॉपिक पढ़ चुके हैं जिसमें हमने गतिज ऊर्जा का एक्सप्रेशन निकाला, फिर अपन ने संवेग और गतिज ऊर्जा में संबंध देखा और उसके बाद सबसे लास्ट में हमने कार्य ऊर्जा प्रमेय देखी। अच्छा, कार्य ऊर्जा प्रमेय एग्जाम में प्रूफ करने के लिए आया तो जो आपने गतिज ऊर्जा वाला एक्सप्रेशन निकाला था ना, वो का वही करना है, ठीक है, कुछ अलग नहीं करना। तो नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है स्थितिज ऊर्जा। तो देखो नाम से कुछ समझ आ रहा है, स्थितिज, स्थितिज वस्तु की स्थिति के कारण उसके अंदर ऊर्जा। अब वस्तु की स्थिति की वजह से उसमें ऊर्जा कैसे हो सकती है बेटा? तो यहाँ पे जब हम किसी भी वस्तु की स्थिति को परिवर्तित करते हैं किसी भी फोर्स को रेफरेंस लेकर के ना, किसी बल के सापेक्ष, जैसे इस पेंसिल को मैंने इस साइड से इस साइड तक उठाया तो मुझे गुरुत्वाकर्षण के अगेंस्ट कुछ ना कुछ काम करना पड़ा, उसकी वजह से कुछ उसकी वजह से इसमें कुछ एनर्जी स्टोर हो गई, कुछ ऊर्जा संचित हो गई, तो उसको अपन क्या बोल रहे हैं? स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, तो किसी भी वस्तु की किसी बल के सापेक्ष जो स्थिति होती है उसके कारण उसमें जो ऊर्जा होती है उसको अपन बोलते हैं स्थितिज ऊर्जा। यहाँ पे ये बात समझना बहुत जरूरी है कि आप किसी बल के सापेक्ष वस्तु को गति करा रहे हो, ठीक है, ऐसे नहीं कहीं स्पेस में बल है ही नहीं, आप गति करा रहे हो तो स्थिर ऊर्जा नहीं आएगी। ठीक है, तो वस्तु की स्थिति के कारण जो उसमें ऊर्जा होती है, जब उसको किसी बल के सापेक्ष गति कराई जाती है तो उसको हम बोलते हैं स्थितिज ऊर्जा, पोटेंशियल एनर्जी। या फिर हो सकता है कि हम शेप किसी भी ऑब्जेक्ट को डिफॉर्म कर दें, ठीक है। डिफॉर्म, डिफॉर्म करने का मतलब है उसको विरूपित कर दें, उसका शेप चेंज कर दें। जैसे हम ये पढ़ेंगे सेकंड बुक के फर्स्ट चैप्टर में, किसी भी चीज को स्ट्रेच करने से, खींचने से उसकी लंबाई बढ़ जाती है, उसके अंदर भी जो ऊर्जा है वो गतिज स्थित ऊर्जा ही है। जैसे रबर बैंड को खींचा, अभी जो उसमें एनर्जी है वो स्थित ऊर्जा है, या स्प्रिंग को खींचा, वो कौन सी ऊर्जा है, स्थित ऊर्जा ही है। स्प्रिंग इसमें पढ़ेंगे, रबर बैंड उसमें, छोड़ते ही वापस इनिशियल स्टेट में, तो वो भी हमारी स्थित ऊर्जा ही है, ठीक है। तो किसी वस्तु की वह ऊर्जा जो उसकी स्थिति या विरूपण, विरूपण मतलब डिफॉर्मेशन के कारण होती है, उसे स्थित ऊर्जा कहते हैं। अब जो स्थित ऊर्जा है वो बेसिकली तीन तरीके की है हमारे पास, ठीक है। पहली है गुरुत्वीय स्थित ऊर्जा, ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी, क्लास 11th में ही पढ़ना है, अभी पढ़ना है। फिर है प्रत्यास्थ स्थित ऊर्जा, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, वो भी हमें इसी क्लास में पढ़ना है, ठीक है। और लास्ट है हमारे पास वैद्युत स्थैतिकी स्थित ऊर्जा, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी, ये क्लास ट्वेल्थ का फर्स्ट चैप्टर है, ठीक है। वहां पे फर्स्ट और सेकंड चैप्टर में इसके बारे में अपन पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट और सेकंड जो पार्ट है इसके, ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी और जो आपका है इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, दोनों के दोनों इलेवेंथ क्लास के टॉपिक है और हम यहाँ पे पढ़ने हैं। एक एक बार थोड़ा सा डिटेल में इनको देख लेते हैं, फिर इनको जो ये वाले दोनों पार्ट है इसको खत्म करेंगे, ठीक है। चलो तो देखो, पहली तो हमारे पास गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा। तो सिंपल ही है, अगर आप किसी भी वस्तु को गुरुत्वाकर्षण के अधीन ऊपर की तरफ किसी हाइट तक उठाते हो तो इसमें कोई ना कोई एनर्जी स्टोर हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि आपने गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध कुछ ना कुछ काम किया, काम करने की वजह से इसमें कुछ ना कुछ एनर्जी स्टोर हो गई, उसकी वजह से इसके अंदर जो एनर्जी स्टोर हुई है उसका नाम क्या है? गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा। तो इस बार जो हमने बल लिया है वो कौन सा लिया है? गुरुत्वाकर्षण बल। बस तीनों स्थितिज ऊर्जा में चेंज सिर्फ बल होगा। फर्स्ट वाले केस में वो मतलब जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो होगा, सेकंड वाले केस में वो जब अपन खींचते हैं तो विपरीत दिशा में एक डिफॉर्मेशन, जो हम डिफॉर्म करते हैं ना बॉडी को, विरूपित करते हैं, तो वापस उसको इनिशियल स्टेट में लाने के लिए कुछ प्रत्यास्थ बल लगता है वो। और थर्ड वाले केस के अंदर चार्जेस के बीच में जो है वैद, स्थिर वैद्युत की बल लगता है, उसके अगेंस्ट काम करना पड़ता है। तो बेसिकली तीनों केस में सिर्फ बल चेंज होता है। तो यहां पर हमारे पास गुरुत्वीय स्थित ऊर्जा में बल कौन है? गुरुत्वाकर्षण। यहाँ पे किसके अगेंस्ट आप काम करोगे? गुरुत्वाकर्षण के अगेंस्ट, ठीक है, जिसका फॉर्मूला आप सब जानते हैं एमजीएच। अभी देखते हैं इस एमजीएच को भी, ठीक है। तो ये हमारा पोटेंशियल, इसको शॉर्ट में बोलते हैं, लिखते हैं पीई। क्यों? क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी, इंग्लिश में पोटेंशियल एनर्जी बोलते हैं। तो एग्जाम्पल देख लो, किसी भी डैम के अंदर आपने वाटर कलेक्ट कर रखा है, इकट्ठा कर रखा है बांध में, वो स्थिर ऊर्जा है। आपने किसी वस्तु को एच ऊंचाई तक उठा दिया, ठीक है, किसी भी ऊंचाई तक, तो उसके अंदर जो ऊर्जा है वो स्थिर ऊर्जा है। तो ये सब इसके बेसिक से एग्जाम्पल है, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं बेटा प्रत्यास्थ स्थिर ऊर्जा। प्रत्यास्थ स्थिर ऊर्जा कब होती है? जब हम किसी बॉडी को क्या करते हैं बेटा, डिफॉर्म करते हैं। डिफॉर्म मतलब जैसे मैंने स्प्रिंग को खींच दिया, जैसे स्प्रिंग थी, है ना, यहाँ से मान लो बंधी हुई ऑलरेडी किसी चीज से ऐसे लगी हुई है, हॉट किसी भी सब्सटेंस से, और मैंने उसको खींच दिया यहाँ पे, मैंने एक रस्सी पकड़ के इसको खींच दिया, खींचने से ऐसी कुछ हो जाएगी, है ना, ऐसे कुछ हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं जब इसको खींचते हो तो जैसे ही छोड़ देते हो तो वापस इनिशियल स्टेट में आ जाती है। खींचा इतनी बड़ी हो गई, खींचते वापस इस स्टेट में आ गई। क्यों? क्योंकि जब आपने खींचा तो आपने प्रत्यास्थ बल के विरुद्ध कुछ ना कुछ काम करा, इलेक्ट्रिक, इलास्टिक फोर्सेस के अगेंस्ट कुछ ना कुछ काम किया, और उसकी वजह से इसमें जो एनर्जी आ गई वो कौन सी है? प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, तो वस्तुओं में जो स्थितिज ऊर्जा उनकी प्रत्यास्थता के कारण से आती है। प्रत्यास्थता का मतलब ही होता है इलास्टिसिटी, मतलब उसको खींचने की क्षमता, मतलब उसको खींच सकते हैं, स्ट्रेच कर सकते हैं। तो इंग्लिश में इसको बोलते हैं इलास्टिसिटी। ठीक है, तो उसको अपन बोलते हैं प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा। बहुत अच्छी एग्जांपल देखो, आप लोगों ने वो छोटा टॉय तो देखा हो ना, बच्चों वाला, वो चाबी घुमाते हैं फिर वो क्या बोलते हैं, बंदा नाचने लग जाता है और बजाने लग जाता है, आगे चलने लग जाता है, जो भी होता है। ठीक है, तो उसमें स्प्रिंग है ना कुछ इस तरीके की होती है, इस तरीके की स्प्रिंग होती है उसमें, और जब आप इसके अंदर की लगाते हो, चाबी इंसर्ट करते हो और उसको गोल गोल घुमाते हो तो ये पास पास आ जाता है, है ना, ये ऐसे पास पास आ जाता है, और धीरे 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 ये चाबी खुलती है, खुलती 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 है और आपका बंदर नाचने लग जाता है या आगे चलने लग जाता है, जो भी होता है। ठीक है, तो वो जो इसके अंदर एनर्जी आई वो कौन सी थी? स्थिर ऊर्जा थी। स्प्रिंग को खींचने की वजह से, रबड़ बैंड को खींचने की वजह से जो उसमें ऊर्जा आई वो स्थितिज ऊर्जा है। कौन सी? प्रत्यास्थ। ठीक है, इसके बाद देखिए लास्ट, ये हमारा ट्वेल्थ का पार्ट है बेटा, ये ट्वेल्थ में अपन पढ़ेंगे वैद्युत, वैद्युत स्थैतिकी। इसको इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक। इलेक्ट्रो मतलब चार्ज होता है और स्टैटिक मतलब रेस्ट होता है। तो वैद्युत स्थैतिकी का मतलब होता है जब आवेश आपका किसमें हो, विराम में हो। ठीक है, तो जब आप दो आवेशों को पास में लाओगे तो ऑब्वियसली वो दोनों एक दूसरे को धक्का देंगे, रिपेल करेंगे, प्रतिकर्षित करेंगे, लेकिन फिर भी पास में लाने के लिए आपने कुछ ना कुछ काम किया होगा ना, तो जो आपने काम किया वही उसके अंदर एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो गया। या इसी तरीके से मान लो दो विपरीत आवेश हैं, एक धनावेश है एक ऋणावेश है, दोनों को वो वैसे पास पास आना चाहते हैं, चिपकना चाहते हैं एक दूसरे, लेकिन आप खींच के दोनों को अलग कर रहे हो, अलग कर रहे हो तो क्या होगा, अलग कर रहे हो तो ऑब्वियसली बात है आपने कुछ ना कुछ काम किया, उस काम की वजह से उसमें जो एनर्जी स्टोर हो गई वो कौन सी थी, स्थिर वैद्युत की स्थिर ऊर्जा। ठीक है, तो दो समान आवेशों को पास लाने पर उनकी स्थिर ऊर्जा बढ़ती है, क्योंकि आपने कुछ काम किया है, जाना दूर जाते थे, तुम पास में लेकर आए हो। इसी तरीके से दो असमान आवेश जो पास में आना चाहते हैं उसको आप दूर लेके जाओगे, तो आपने कुछ काम किया, उसकी वजह से में जो एनर्जी होती स्थिर आपकी स्थिर वैद्युत की स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, बाकी डिटेल में अपन क्लास ट्वेल्थ में जब पढ़ना होगा तब पढ़ेंगे। ठीक है, बस अभी आपको इतना समझना है कि जब हम किसी भी आकर्षण या प्रतिकर्षण के विरुद्ध कुछ ना कुछ काम करते हैं तो उस केस में उन आवेशों में कुछ ना कुछ ऊर्जा संचित हो जाती है, स्टोर हो जाती है, उसको अपन क्या बोलते हैं, स्थिर वैद्युत की स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, आई होप सबको इतनी बात क्लियर है। चलिए अब बात करते हैं मेन हमारे गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के बारे में। ये सबसे इंपॉर्टेंट और काफी सही टॉपिक है, ठीक है। तो आप सब जानते हो, बचपन से पढ़ा भी है तुम लोगों ने कि गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का सूत्र क्या होता है, एमजीएच। कहां से आया? बहुत आसान है कि आपने मान लो किसी वस्तु का जिसका द्रव्यमान कितना था, एम था, उसको आपने एच ऊंचाई तक उठाया। उठाने में ऑब्वियसली कुछ ना कुछ काम किया होगा। कितना काम किया वो देखो आप, गुरुत्वाकर्षण बल इसको नीचे की तरफ mg से खींच रहा है, mg बल से खींच रहा है, बल का मान mg, बल का मान mg, और कितनी हाइट तक उठाया, h हाइट तक उठाया, इसलिए किया आपने, आपने कितना काम किया, इतना। किसने किया ये? बाह्य बल ने, एक्सटर्नल फोर्स ने। जबकि अगर मैं इस गुरुत्वाकर्षण बल के रेफरेंस से देखूं तो गुरुत्वाकर्षण बल के लिए तो बॉल ऊपर जा रही है और बल तो नीचे लगा रहा है वो, इसका मतलब उसने जो काम किया होगा वो माइनस एम जी एच होगा, क्योंकि वस्तु ऊपर जा रही है और गुरुत्वाकर्षण बल नीचे लग रहा है, एक दूसरे के विपरीत, अगर गुरुत्वाकर्षण बल के रेफरेंस से या उसके, उसके संदर्भ में देखो तो, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास वर्क डन आ जाता है एमजीएच और यही इसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाता है, यानी स्थिर ऊर्जा के फॉर्म में। लेकिन यह फॉर्मूला सिर्फ और सिर्फ तभी वैलिड है जब h का मान जी आर से बहुत छोटा हो। आर क्या यहाँ पे? पृथ्वी की त्रिज्या लगभग चौसठ सौ किलोमीटर जो है, छह तीन सात एक किलोमीटर है, लगभग चौसठ सौ लेते हैं उसको, तो पृथ्वी की त्रिज्या है। तो ये चीजें हम वैसे गुरुत्वाकर्षण में डिटेल में पढ़ेंगे कि ये, ये जो फॉर्मूला है थोड़ा सा इनकरेक्ट है, लेकिन यहाँ तभी वैलिड है जब h की वैल्यू r के बहुत पास। जैसे मैंने किसी चीज को 20 मीटर, 30 मीटर, 50 मीटर ऊपर फेंक दिया, बहुत बड़ी बात नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर मैं पृथ्वी की त्रिज्या देखूं तो वो है चौसठ सौ किलोमीटर, मतलब छह चार जीरो जीरो फिर तीन जीरो, इतनी बड़ी त्रिज्या, उसमें तीन पचास मीटर या सौ सेंटीमीटर बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन किसी चीज को आपने सौ किलोमीटर ऊपर फेंक दिया, फेंक तो नहीं सकते, मतलब प्लेन प्लेन चला गया, फिर वहां पे ये फॉर्मूला वैलिड नहीं है। फिर वहां पे M G one plus H over R आता है, वो गुरुत्वाकर्षण वाले चैप्टर में देखेंगे, ठीक है। तो ये वाला जो फॉर्मूला है सिर्फ और सिर्फ तभी वैलिड है जब अर्थ के बहुत पास में हो। तो ये हमारी पोटेंशियल एनर्जी का बेसिक सा फॉर्मूला है, आई गेस सबको पता होगा। तो आई गेस सबको समझ आ गया होगा गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा क्या होती है। अभी देखिए आगे हम बात करते हैं बेटा गुरुत्वाकर्षण बल संरक्षी बल के रूप में। इससे पहले मैं आप लोगों को थोड़ा बता दूं संरक्षी और असंरक्षी बल क्या थे। तो एक बार पीछे चलते हैं और यहाँ पे ही समझते हैं संरक्षी और असंरक्षी बल क्या होते हैं जो अपन ने प्रीवियस चैप्टर में पढ़े। तो एक तरफ हम लिख रहे हैं संरक्षी बल और एक तरफ अपन लिख रहे हैं असंरक्षी बल। तो संरक्षी बल क्या होते हैं, जिसको अपन कंजर्वेटिव फोर्सेस भी बोलते हैं।
कंजर्वेटिव फोर्स जो पाथ पे डिपेंड नहीं करते, मतलब जो पथ पे निर्भर नहीं करते हैं कि आप वस्तु को किस पाथ से लेके गए हो। ऐसे फोर्सेस जो पथ पे निर्भर नहीं करते, जिनको उस पाथ से कोई लेना देना नहीं होता कि आप उसको किस पथ से लेके गए हो, उसको सिर्फ इनिशियल और फाइनल पोजीशन से, प्रारंभिक और अंतिम स्थिति से मतलब हो, उसको हम बोलते हैं हमारा संरक्षी बल, जो बल पथ पर निर्भर नहीं करते, पथ पर निर्भर नहीं करते, केवल प्रारंभिक व अंतिम स्थिति पर निर्भर करते हैं। ठीक है, जैसे गुरुत्वाकर्षण बल, अभी दे, एक एग्जांपल देते हैं, जबकि ये इसके उल्टे हैं, जबकि जो दूसरे वाले ना असंरक्षी बल वो इसके उल्टे हैं, जबकि ये हमारे पाथ पे डिपेंड करते हैं, ये नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस है। इसका मतलब क्या है अभी आपको ग्रेविटेशन से समझ आएगा। नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस पथ पर निर्भर करते हैं, ठीक है, ये पथ पर निर्भर करते हैं। इसके एग्जाम्पल है जैसे फ्रिक्शन फोर्स हुआ, मतलब घर्षण बल हुआ, और क्या बोलते हैं श्यान बल हुआ, ये सब इसके एग्जाम्पल है। जबकि संरक्षी बल के एग्जाम्पल आपके जैसे गुरुत्वाकर्षण बल है, वो संरक्षी बल है, वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता। जैसे मैं आपको बोलूं कि आप इस वस्तु को यहाँ से यहाँ पे लेकर आए तो भी आपने एमजीएच काम ही किया, आप वस्तु को ऐसे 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 करके एच साइड तक उठा के लेकर आए तो भी आपने एमजीएच काम किया, ऐसे लेकर आए तो भी एमजीएच काम किया। बेसिकली जो आपका गुरुत्वाकर्षण बल है या गुरुत्वीय स्थिर ऊर्जा है वो कभी भी पाथ पे डिपेंड नहीं करती, उसको कोई लेना देना नहीं है कि आप उसको किस पाथ से लेके आए, उसको सिर्फ किससे मतलब है, प्रारंभिक स्थिति क्या है, अंतिम स्थिति क्या है और उनके बीच की न्यूनतम दूरी क्या है, बस इतना सा मतलब है उसको। ठीक है, तो इसलिए जो आपका गुरुत्वाकर्षण बल है वो कैसा बल है, संरक्षी बल है। जैसे यहाँ पे एक वस्तु को मैं ऐसे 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 टिल्ड कर करके लेकर आया हूं, तो भी अगर मैं इसको एच हाइट तक लेकर आ रहा हूं, मान लो सीधा लेकर आया एक तरफ, मैं ऐसे लेकर आया या टेढ़ा मेढ़ा लेकर के आया, इस चीज से इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हर केस में जो स्टोर एनर्जी है वो किसकी क्या होगी हमारे पास, एमजीएच। हमारे पास हर केस में स्टोर एनर्जी कितनी होगी, एमजीएच। ठीक है, आप चाहो तो प्रूफ भी कर सकते हो। देखो सिंपल है, मान लो इसको मैंने नाम दिया ए बी, इसको बी सी, इसको सी डी, इसको डी ई और इसको ई एफ, ऐसे नाम दे दिया। तो देखो ए बी जो है ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, बल अपन ऊपर लगा रहे हैं, विस्थापन ऊपर हो रहा है, मतलब आपने काम किया। तो यानी इस केस में मान लो आपने एम जी के साथ कितनी ऊंचाई तक चले आप, ए बी। फिर देखो बी सी विस्थापन यहाँ है, बल ऊपर लग रहा है, 90 डिग्री का कोण बन गया, तो मतलब काम उसके लिए हो गया जीरो। फिर वापस इस बात पे आओ, वस्तु ऊपर जाना चाहती है, विस्थापन ऊपर है, मतलब काम किया, कितना किया, M G into C D. Plus again वस्तु के अंदर विस्थापन इस दिशा में है, बल ऊपर लग रहा है, किया गया कार्य जीरो। प्लस वापस देखो वस्तु कहां जाना चाहती है, ऊपर, विस्थापन भी कहां लगा, ऊपर, काम किया एम जी। अब जरा नोटिस कर लो, हर बार पार्ट जो है ए बी आई, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, तीनों को जोड़ दो, आपका आंसर वही आएगा एच। सो जो हमारा गुरुत्वाकर्षण बल है वो संरक्षी बल क्यों है? क्योंकि वो पाथ पे डिपेंड करता ही नहीं है, उसको सिर्फ इससे मतलब है कि इनिशियल और फाइनल पोजीशन क्या आती, बस। ठीक है, एक चीज मैं यहाँ पे और बताने, बताना चाहूंगा कि जो कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं, अच्छा हमारी बुक में इस पोटेंशियल एनर्जी को उन लोगों ने यू से लिख रखा है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे यू ही लिख रहा हूँ क्योंकि हमारी बुक वालों ने इसको यू ही लिखा है और मोस्टली जगह स्थिर ऊर्जा को यू से लिखते हैं। आप चाहो पी लिख दो चाहे यू लिख दो, आपके ऊपर ही, ठीक है। मोस्टली जगह पी लिखते हैं, सॉरी मोस्टली जगह यू ही लिखते हैं, पी नहीं लिखते। तो जो आपका यू जो है ना, स्थिर ऊर्जा जो है वो, या स्थिर ऊर्जा में जो परिवर्तन है वो गद, जो आपका असं, जो संरक्षी बल जो कार्य करते हैं उसके ऋणात्मक के बराबर होते हैं। ध्यान रखना मैं क्या बोल रहा हूं, संरक्षी बल जो कार्य करते हैं उसके ऋणात्मक के बराबर होता है स्थिर ऊर्जा में परिवर्तन। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि भाई वस्तु ऊपर जा रही थी, गुरुत्वाकर्षण बल नीचे लगा, गुरुत्वाकर्षण बल ने कितना काम किया, गुरुत्वाकर्षण बल जो कि संरक्षी बल है, गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा किया गया कार्य कितना काम किया, देखो mg तो लगाया फोर्स, विस्थापन हुआ h, लेकिन विपरीत दिशा में, इसलिए उसने कितना काम किया, माइनस का mgh। हमने जो किया वो प्लस का mgh था क्योंकि वस्तु भी ऊपर जा रही थी और विस्थापन भी ऊपर ही था, लेकिन जो गुरुत्वाकर्षण बल ने किया वो कैसा था, माइनस का mgh, ठीक है, वो कैसा था, माइनस का mgh। तो लेकिन स्थिर ऊर्जा तो mgh ही है, तो इसका मतलब संरक्षी बल ने जो काम किया वो स्थिति ऊर्जा में परिवर्तन के ऋणात्मक के बराबर है, स्थिर ऊर्जा में परिवर्तन के ऋणात्मक के बराबर है। यहाँ पे हम ये बोल रहे हैं, ठीक है, ये रिलेशन अपने को याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है। ये संरक्षी बल के रेफरेंस में बोला बेटा, ध्यान रखना। अगर मेरे रेफरेंस में बोलता तो नेगेटिव का साइन नहीं लगता, नहीं लगता जब मैं मेरे रेफरेंस में बोलता बाह्य बल के रेफरेंस में, लेकिन संरक्षी बल में लगता है क्योंकि संरक्षी बल हमारे स्थिर ऊर्जा के विरुद्ध काम करता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं ऊर्जा संरक्षण के नियम के बारे में। बहुत इजी है, आप सबको पता है। किसी भी स्टेट पे, किसी भी पोजीशन पे वस्तु की कुल स्थित ऊर्जा हमेशा क्या रहती है, संरक्षित रहती है, ये चेंज नहीं होती है। जैसे बॉल फेंकी नीचे, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी थी, अधिकतम स्थिर ऊर्जा थी, ऊपर गई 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 गई, स्थिर ऊर्जा कम, गति ऊर्जा कम हो रही है, स्थिर ऊर्जा बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है। टॉप मोस्ट पॉइंट पे स्थिर ऊर्जा मैक्सिमम, फिर नीचे गिरी, फिर स्थिर ऊर्जा कम हुई, गति ऊर्जा बढ़ना स्टार्ट हो गई। ठीक है, तो कुल मिला के आपकी किसी भी स्टेट में, कोई भी विलगित निकाय में जिसमें कोई बाह्य बल काम नहीं कर रहा हो, स्थिर ऊर्जा को छोड़, अ, हमारे जो संरक्षी बल है उसको छोड़ करके, तो उस केस में उस सिस्टम की जो टोटल एनर्जी होगी, कौन सी वाली, मैकेनिकल यांत्रिक ऊर्जा, वो सेम रहेगी, संरक्षित रहेगी। हम यहाँ पे बोल रहे हैं संरक्षी बलों के लिए, कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए किसी कण अथवा विलगित निकाय, मतलब कोई भी कण, हमारा ऐसा सिस्टम जिसपे और कोई एक्सटर्नल या बाह्य बल ना लगा हो, कि कुल यांत्रिक ऊर्जा गतिज ऊर्जा यानी स्थिर ऊर्जा का योग जो है वो नियत रहता है। इसको हम क्या बोलते हैं, ऊर्जा संरक्षण का नियम, यानी total energy, total kinetic energy plus potential energy, इनका योग, या आपकी बुक में लिखा हुआ है यू, तो आप यू लिख लें, इनका योग नियत रहता है, ये चेंज नहीं होता अगर संरक्षी बल के अलावा और कोई बल ना लग रहा होता। ठीक है, ओके। देखो कार्य ऊर्जा प्रमेय से हम सब जानते हैं, जो किया गया कार्य होता है वो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है, और हम जानते हैं बल के विरुद्ध किया गया कार्य जो होता है वो उसकी स्थित ऊर्जा में वृद्धि के बराबर होता है। और ये कार्य किसने करा है, ये कार्य किसने करा है, संरक्षी बलों ने। ठीक है, संरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य ये है और गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के अंदर जो कार्य है वो ये है। तो अगर मैं दोनों कार्य को कंपेयर कर लूं तो मुझे क्या मिलेगा, इसको डाल दो एक, इसको डाल दो दो, समीकरण एक व दो से, तो हम लिख देते हैं समीकरण एक व दो से क्या मिला, देखो एक तरफ था चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा में परिवर्तन, दूसरी तरफ माइनस ऑफ यू, स्थित ऊर्जा में परिवर्तन। अब गतिज ऊर्जा को आप ऐसा लिख सकते हो ना, के फाइनल माइनस के इनिशियल, अंतिम माइनस प्रारंभिक। ऐसे इसको भी क्या लिखोगे, क्या लिखोगे, क्या लिखोगे, अंतिम माइनस प्रारंभिक। तो अंतिम माइनस प्रारंभिक सबको पता है, अंतिम को हम एफ से लिखते हैं क्योंकि फाइनल होता है, और आई प्रारंभिक को इनिशियल लिखते हैं क्योंकि आई होता है। थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं, K F minus K I is equals to minus का यू एफ और प्लस का यू आई. ठीक है, अब यू वाली टर्म को एक तरफ और एफ वाली टर्म को एक तरफ, तो K F plus U F is equals to K I plus U I. ठीक है, तो आप देख लीजिए कुल ऊर्जा हमेशा संरक्षित रह गई।
ये final energy initial energy same आ गई, ठीक है। इस तरीके से हम ऊर्जा संरक्षित कर सकते हैं। इसका डेरिवेशन एक सिलेबस में एक बॉल का यूज करके वो भी देख लेते हैं अपन, लेकिन समझना क्या है कि बस कुल ऊर्जा संरक्षित रखनी है। इससे बहुत सारे न्यूमेरिकल बहुत इजीली हो जाते हैं, ठीक है। चलिए ऊर्जा संरक्षण के नियम के लिए एक छोटी सी डेरिवेशन है, उसकी सत्यता की जांच कर लेते हैं, सिलेबस में दे रखी है तो कर लेते हैं एक बार, ठीक है। तो आपने क्या करा, आपने एक बॉल को ऊपर से नीचे ड्रॉप करा। अब ऊपर जो जब ऊपर है तो अधिकतम ऊर्जा कौन सी है, स्थितिज, धीरे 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 गतिज गतिज गतिज, और इससे ऊर्जा कम हो रही है, और नीचे पहुंचने से जस्ट पहले, मतलब ग्राउंड को टच करने से जस्ट पहले जो ऊर्जा है उसके पास वो कौन सी ऊर्जा है, गतिज ऊर्जा, ठीक है। तो बस हमें तीन पॉइंट लेने हैं इसके अंदर। लेट से आपका जो पहला पॉइंट है उसको हम पॉइंट ए बोलते हैं, सबसे टॉप मोस्ट पॉइंट, फिर बीच का कोई पॉइंट बी पॉइंट, और सबसे लास्ट सी पॉइंट। ग्राउंड को टच करने से जस्ट पहले, क्योंकि ग्राउंड को टच करते ही सारी एनर्जी साउंड में, ध्वनि में, उधर हीट में, ऊष्मा में, इस सब में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो हम सिर्फ तीन पॉइंट में थर्ड पॉइंट पे मान के चल रहे हैं कि जस्ट ग्राउंड को टच करने वाला ही है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम तीनों केसेस में निकालेंगे उनकी स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग, मतलब यांत्रिक ऊर्जा देखेंगे कि तीनों केसेस में सेम आनी चाहिए। तो बिंदु एक पर देखो, बिंदु ए पर, बिंदु ए पर उसके पास कौन सी ऊर्जा है, सारी की सारी गतिज ऊर्जा है, सारी की सारी स्थितिज ऊर्जा है, गतिज ऊर्जा तो जीरो है। स्थितिज ऊर्जा कितनी है, mg, नीचे की तरफ गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है, एच हाइट पे है, तो कुल ऊर्जा कितनी आई, गतिज प्लस स्थितिज mgh। ये तो आसान था। अब आते हैं बिंदु बी पर। तो बिंदु बी पर अब ध्यान से सुनो, उसकी हाइट वो कितनी दूरी चल रही, एच दूरी, ग्राउंड से कितनी हाइट बची, टोटल थी एच, उसमें से एस हाइट चल ली, मान लो 10 मीटर की ऊंचाई पे थी, 3 मीटर चल ली, नीचे कितनी बची, 7। कैसे निकाला, 10 में से 3 को माइनस करा, तो अगर एस दूरी चल ली, एच हाइट पे थी, तो कितनी ऊंचाई आ गई, एच माइनस एस। तो यानी उसके पास जो स्थित ऊर्जा है वो है M G H minus S. अब निकालनी गतिज। समस्या यह है कि ये मुझे नहीं पता कि जब वो बी पॉइंट से गुजरेगी ना तो उसका वेग क्या होगा। इसके लिए मुझे इस कॉन्सेप्ट का यूज करना पड़ेगा कि ए बिंदु पर उसका प्रारंभिक वेग जीरो था, क्योंकि जब उसको ड्रॉप किया था उसका वेग जीरो था, तभी तो हमने लिखा उसका प्रारंभ में जो काइनेटिक एनर्जी यानी गतिज ऊर्जा है वो जीरो है। तो यहाँ पे तो इसका वेग पता है जीरो है, लेकिन यहाँ नहीं पता। हाँ क्वेश्चन मार्क। अब मुझे इतना तो पता है कि उसने एस, एच ऊंचाई मतलब यहाँ एस दूरी तय करी है और ए का मान जी के बराबर है, पॉजिटिव है क्योंकि बॉल नीचे गिर रही है, ठीक है। इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके अपन अंतिम वेग निकालते हैं। तो देखो यहाँ पे हमारे को पता है u कितना उसका जीरो, v पता नहीं, a g के बराबर है और जो विस्थापन या दूरी उसने तय करी है वो s के बराबर ही है। हमें v चाहिए, a है, u है, s है, हमें v चाहिए। थर्ड इक्वेशन यूज होगी, v square is equals to u square plus two a s. देखो v square किसके बराबर आ गया, zero plus two g s. V square किसके बराबर आया, टू जी एस। इतना रहने दो बस। तो इस बिंदु पर इसकी स्थिति गतिज ऊर्जा कितनी होगी, half m v square, half m और वी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, टू जी एस। ये लो आ गया तुम्हारा काम खत्म। कितनी आई वैल्यू, एम जी एस। कितनी आई वैल्यू, एम जी एस। तो देखो टोटल जो एनर्जी हमारी काइनेटिक प्लस पोटेंशियल यानी गतिज प्लस स्थितिज, ये कितना आ गया देखो M G H minus S plus M G S. देखो सॉल्व करो, M G H minus M G S plus M G S, मर गया, क्या बचा, M G H. So basically यहाँ पे भी हमारी गतिज जो, जो टोटल एनर्जी है वो क्या है, कंजर्व है। यहाँ पे, यहाँ पे सेम निकली। थर्ड पॉइंट पे चेक करना बस, ठीक है। तो देखो थर्ड पॉइंट के ऊपर आते हैं। यहाँ पे जब बॉल थी पॉइंट ए पर, यहाँ पे थी बी पर और यहाँ पे आई सी पर। अब देखो, अब बात ऐसी है कि मुझे पता है कि ग्राउंड को जस्ट टच करने वाली है, यानी बिंदु सी पर उसकी स्थिति ऊर्जा तो जीरो हो गई, इतना तो पता है। जो यू है वो तो जीरो है, ठीक है। लेकिन चली कितनी हाइट है, हरा हरा ग्राउंड बना देते पहले, तो ये हमारा हरा हरा ग्राउंड, ठीक है। कितनी हाइट तक चली है, एच हाइट तक चली। तो मुझे बस ये पता करना है कि यहाँ पे इसका वेग कितना है। अब मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं बी को रेफरेंस मानूं, फिर देखूं भाई कितना आएगा वेग, या तो फिर मैं ए को रेफरेंस मान लूं कि भाई ए पर उसका वेग कितना था, जीरो, कितनी ऊंचाई चली एच, ए का मान किसके बराबर है, जी के, यहाँ पे वेग निकाल लो, यहाँ का वेग नहीं पता ना, उसको वी मान के निकाल लो। वही थर्ड इक्वेशन अपन यूज करेंगे जैसे पहले ही किया था, बस ऊंचाई इस बार इसने कितनी तय करी है, एच, पहले एस थी, ऐसी चली थी, अब एच चल गई। देखो v square is equal to u square plus two a s, v square पता नहीं, यू जीरो है, टू ए का मान जी के बराबर और ये एच, वी स्क्वायर किसके बराबर आया, टू जी एच। बस हो गया तुम्हारा काम।
हाफ एम वी स्क्वायर होता है, हाफ एम का मान एम ही है, वी स्क्वायर का मान टू जी एच, मर गया, कितना आया? एम जी एच। तो कुल ऊर्जा कितनी आई हमारे पास? अभी भी आई एम जी एच। समीकरण एक में भी एम जी एच, समीकरण दो में भी एम जी एच और समीकरण तीन में भी एम जी एच। मतलब हम बोल सकते हैं कि इसकी कुल ऊर्जा हर बिंदु पर कांस्टेंट है, सेम है। इसका मतलब हमने यहाँ पर ऊर्जा संरक्षण के नियम को वेरीफाई कर डाला। आएगा एग्जाम में क्वेश्चन तीन नंबर में, ठीक है, आएगा तो तीन नंबर में आएगा, इससे कम में नहीं आएगा, ठीक है। आई होप सबको क्लियर हो गया होगा। चलो आगे चलते हैं फिर। हाँ जी, एक ग्राफ इसका देखना बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। अभी देखो हम खुद का ग्राफ बनाते हैं। चलो हमें पता है कुछ कुल ऊर्जा तो संरक्षित है भाई, ठीक है, तो हम एक रेफरेंस के लिए लाइन ड्रॉ कर देते हैं। ये हमारी कुल ऊर्जा को बता रही है, है ना, कुल ऊर्जा इससे ज्यादा नहीं हो सकती। अब स्टार्टिंग में जब बॉल ऊपर थी टॉप मोस्ट पॉइंट पे, तो सारी ऊर्जा कौन सी थी उसके पास, कौन सी थी? स्थितिज ऊर्जा थी। तो इसका मतलब जब उसकी हाइट, या मैं जो ग्राफ बना रहा हूं पहले तो बता दूं आपको, ऊर्जा में, कुल ऊर्जा में और हाइट पे बना रहा हूं। जब उसकी हाइट कितनी थी, अधिकतम थी, तो कौन सी ऊर्जा थी, कौन सी ऊर्जा थी? स्थितिज। देखो जब हाइट क्या है मैक्स, देखो जब हाइट क्या है मैक्सिमम है, तो कौन सी ऊर्जा हमारे पास? स्थितिज। और जब हाइट जीरो थी, देखो ये जीरो हाइट है, तो कौन सी ऊर्जा थी उसके पास? गतिज। जब जैसे मान लो बॉल को आपने नीचे से ऊपर फेंका, तो कब पहले कौन सी एनर्जी है? काइनेटिक। बढ़ते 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 कम होती गई वो। पहले मैक्सिमम कौन सी है? काइनेटिक। फिर वो धीरे धीरे क्या होने लग गई? कम। देखो काइनेटिक एनर्जी एच हाइट पे जब आपके हाथ में थी, आपने फेंका, धीरे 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 घट गई, और जैसे एच हाइट पे आप पहुंचे वो जीरो हो गई। स्ट्रेट लाइन नहीं है, टेल्ड नहीं है, थोड़ी टेढ़ी हो गई। इसी तरीके से अगर मैं स्थितिज के बारे में बात करूं तो जब नीचे से फेंका था तो स्थितिज जीरो थी, लेकिन जैसे जैसे ऊपर जाने लग गई, जाने लग गई, जाने लग गई, उसकी स्थिर ऊर्जा बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, और एच हाइट पे वो अधिकतम हो गई। ठीक है ना। तो ये हमारा दिस इज फॉर गतिज, ये गतिज के लिए है और ये हमारा स्थितिज के लिए है। ठीक है ना। ग्राफ आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए आई होप यहां तक सबको क्लियर हो गया होगा। ऊपर ही बना रखा है, नीचे बना दिया मैंने, ठीक है। तो आई गेस सबको यहाँ तक अच्छे से क्लियर हो गया होगा। हमने गतिज जो, जो हमारा कुल ऊर्जा था उसका संरक्षण खत्म कर लिया। ठीक है बच्चों, अब अपन आगे वापस स्थितिज में चलेंगे, क्योंकि स्थितिज में हमारी एक चीज रह गई है जिसका नाम है स्प्रिंग की स्थिति ऊर्जा। हाँ जी, तो स्प्रिंग की स्थिति ऊर्जा हमारा टॉपिक रह गया है। आप लोगों को दिख रहा होगा कि मैं स्प्रिंग को खींच रहा हूँ, ठीक है। तो स्प्रिंग की जो स्थिति ऊर्जा है वो मोस्ट आईएमपी टॉपिक है फॉर योर सिलेबस। एग्जाम में इससे सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, ये आप मान के चलिए, ठीक है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, ठीक है बच्चों। तो इस टॉपिक को आपको बहुत अच्छे से समझना है। तो होता क्या है भाई, जब आप किसी भी स्प्रिंग को स्ट्रेच करते हो, खींचते हो, आगे की तरफ खींचते हो, तो एक बल जो है वो उसको वापस अपनी स्थिति में लाने का प्रयत्न करता है, जिसको अपन स्प्रिंग का बल बोलते हैं। इसी तरीके से आप स्प्रिंग को दबाते हो, अगर आपने अंदर धक्का दिया है तो वो स्प्रिंग का बल कहाँ लगेगा, बाहर, ताकि उसको पुश करके बाहर, जैसे आपने हाथ हटाया पीछे चला जाता है ना वापस स्प्रिंग इनिशियल पोजीशन में आ जाता है। तो हम यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि जब अपन किसी को स्प्रिंग को दबाते हैं या खींचते हैं तो दोनों केसेस में आपके बल की विपरीत दिशा में एक बल लगता है, स्प्रिंग का बल। आपको उसके अगेंस्ट ही काम करना है, आपको उसके विरुद्ध ही काम करना है, उसकी वजह से उस स्प्रिंग में एनर्जी स्टोर हो गई। जैसे आपने छोड़ा, बल लगाया, हटाया, वो गतिज में चेंज हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे अपन यही पढ़ने वाले हैं। जैसे स्प्रिंग है, ठीक है ना, ये इसकी साम्यावस्था है। साम्यावस्था मतलब ना तो आपने इसको स्ट्रेच करा है, ना तो खींचा है, ना तो दबाया। जब आपने खींचा, जैसे इस वाले केस में आपने खींचा, खींचते जैसे आपने जो बल लगाया वो कहाँ की तरफ था, बाहर की तरफ, और जो स्प्रिंग ने बल लगाया वो कहाँ की तरफ है, अंदर की तरफ, क्योंकि आपके विपरीत दिशा में लग रहा है। तो यहाँ पे एफ एस मतलब स्प्रिंग का बल, वो कहाँ लग रहा है, अंदर की तरफ। ऐसे जब आपने स्प्रिंग को दबाया तो आपने बल कहाँ लगाया, अंदर, स्प्रिंग का लगाएगी बाहर, तो एफ एस की डायरेक्शन का हो गई बाहर, ठीक है। आई गेस इतनी बात तो सबको क्लियर हो गई होगी, ये सारी रामायण मैंने लिखी हुई है। बट रिमेंबर वन थिंग, ये हम मान के चल रहे हैं कि ये सरफेस फ्रिक्शनलेस है, इस पर कोई घर्षण नहीं है, घर्षणहीन है, ठीक है। यहाँ पे एफ ए अपन बोलेंगे अप्लाइड फोर्स जो हमने लगाया है, और एफ एस बोलेंगे अपन स्प्रिंग का फोर्स जो स्प्रिंग ने लगाया, जो हमारे हमेशा विपरीत दिशा में लगेगा, ठीक है बच्चों। तो हम क्या करेंगे, इसके लिए एक छोटा सा डेरिवेशन करेंगे कि स्प्रिंग की ऊर्जा आती कितनी है, ठीक है। देखेंगे सब बच्चे, ये हमारा सिंपल सा डायग्राम जिसमें हम बोल रहे हैं ये हमारी स्प्रिंग, और इससे हमने एक ब्लॉक को लटका दिया, तो ये ब्लॉक हरा हरा ब्लॉक, ठीक है ना, इसकी नॉर्मल लेंथ है। नॉर्मल लेंथ का मतलब ना तो स्ट्रेच हुआ हुआ है ना तो ये कंप्रेस हुआ, मतलब ना तो खींचा है ना तो दबाया है। अब मैंने क्या किया, मैंने इसको खींचा, इसे खींच दिया, इसको वाइट कलर के ले लेते हैं, है ना, खींच दिया, ये ऐसे खींच दिया, तो देखो खींचते ही इसकी कुछ ना कुछ लेंथ में इंक्रीमेंट हुआ होगा। ये जो लेंथ इंक्रीमेंट हुआ है, यानी जो लंबाई में परिवर्तन है, उसको अपन एक्स बोल रहे हैं। आपने जो बाह्य बल लगाया वो किस दिशा में लगाया था? वो इस दिशा में लगाया, लेकिन स्प्रिंग ने कहां लगाया? अंदर की तरफ। आपने लगाया बाहर की तरफ लगाया होगा, लेकिन स्प्रिंग कहां लगा रही है? अंदर की तरफ। तो हमें क्या करना है, स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करनी है, स्प्रिंग की स्थिर ऊर्जा कैलकुलेट करनी है। अब हमने पढ़ा है स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन संरक्षी बल द्वारा किए गए कार्य के ऋणात्मक के बराबर होता है, ये हमने पढ़ा है, ठीक है। उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी चीज बता दूं, कोई भी कंजर्वेटिव फोर्स जो होता है, यानी कोई भी संरक्षी बल जो होता है, वो एक चीज को फॉलो करता है। वो क्या होता है कि जो संरक्षी बल जो लग रहा है ना, वो विस्थापन के सीधे समानुपाती होता है। जितना ज्यादा विस्थापन होगा, जितना ज्यादा विरूपण होगा, जितना ज्यादा डिफॉर्मेशन करोगे, उतना ही ज्यादा वो बल काम करेगा। तो आपका जो संरक्षी बल होता है वो विस्थापन के सीधे समानुपाती होता है। अब हमारे केस में जो संरक्षी बल है वो कौन है? स्प्रिंग का, तो एफ एस वो किसके समानुपाती है? एक्स के। जब समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं हमें पता है क्या आता है, नियतांक, और यहां पे वो नियतांक कौन है? के विद नेगेटिव साइन। के क्या यहाँ पे? स्प्रिंग का नियतांक क्या बताता है? स्प्रिंग की हार्डनेस या सॉफ्टनेस। कि स्प्रिंग अगर हार्ड है बहुत, मतलब जैसे आप लोगों ने देखे होगे ना, वो रेलगाड़ियों वगैरह में लगी होती है या भारी भारी मशीनरी में बहुत मोटी मोटी स्प्रिंग कितनी हार्ड होती है, ठीक है, तो उसके लिए के का मान ज्यादा होगा। जो स्प्रिंग सॉफ्ट होगी, अभी वो पेन वाले तो एग्जाम्पल नहीं दे सकता, उसको तो खींचते परमानेंटली हो गया उसका काम तो। और जो बेटर क्वालिटी की होती है उसको खींचते हैं थोड़ा सा, ठीक है, तो ईजिली खिंच जाती है, तो उस पर के का मान कम होगा। तो सॉफ्ट होती है तो के का मान कम होता है, और अगर हार्ड होती है स्प्रिंग तो के का मान ज्यादा होता है। तो जो के है वो स्प्रिंग का हमारा नियतांक है, ठीक है बच्चों। यहाँ पे हमने माइनस का साइन क्यों लगाया? क्योंकि जो एफ लग रहा है, जो हमारा स्प्रिंग का बल लग रहा है, वो विस्थापन की विपरीत दिशा में है। यह माइनस का साइन क्या बता रहा है? ऋणात्मक चिन्ह बताता है एफ एस एक्स के विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में है, ठीक है ना। ये बता रहा हमारा माइनस का साइन, ये हमें पता होना चाहिए। ओके, ये तो हमने जो हमारे जो स्प्रिंग ने लगाया ना, तब हमको ये वाला फॉर्मूला लगा। लेकिन अगर आपसे कोई पूछ ले कि आपने जो बाह्य बल लगाया है वो किसके बराबर है, तो आप बोलोगे के एक्स।
कंफ्यूज ना हो, हमने जो बल लगाया वो विस्थापन की दिशा में ही है, मैंने बाहर खींचा, विस्थापन भी बाहर हुआ। लेकिन अगर मैं स्प्रिंग के रेफरेंस से देखूं ना तो स्प्रिंग बल तो अंदर लग रहा है, लेकिन वो तो स्प्रिंग तो स्ट्रेच बाहर की डायरेक्शन में हो रही है, बाहर की तरफ खींच रही है, तो इस केस में माइनस साइन होगा अगर स्प्रिंग के रेफरेंस से देखोगे। और अगर मैं, मैं मेरे संदर्भ से देखूं, मेरे रेफरेंस से देखूं, तो मेरी जो दिशा है विस्थापन की वो बल की दिशा में है, इसलिए नेगेटिव का साइन नहीं आएगा। ठीक है, हम इस फॉर्मूले को भी नहीं ले रहे, हम इसका यूज करते हैं। ठीक है, अब ध्यान से देखना बेटा क्या हुआ, हमें निकालना है कार्य। ठीक है, कार्य किसके बराबर होना चाहिए? कार्य जो है, जो भी संरक्षी बल ने काम किया है वही जो हमारे स्थित ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होना चाहिए। तो हम यही करेंगे, हम बोलेंगे कि भाई आप एक काम करो, बल तो आपको मिल गया, तो आप कार्य निकालना चाहते हो, तो कार्य किसके बराबर होगा? बल इंटू विस्थापन के। ये पढ़ा अपन ने, ये पढ़ा अपन ने, बल इंटू विस्थापन। ठीक है, बल इंटू विस्थापन पढ़ा है। तो इस केस में मान लो आपने स्प्रिंग को x1 से x2 तक स्ट्रेच करा, x1 में थी वो, मान लो 2 मीटर पे स्ट्रेच की हुई थी, उसको 5 मीटर तक स्ट्रेच कर दिया, मतलब ये स्प्रिंग है, ठीक है ना, नॉर्मल पोजीशन पे स्ट्रेच किया, x1 पे आई और स्ट्रेच किया, x2 तक आई। ठीक है, तो ये हमारा रेफरेंस पॉइंट। तो ये वाला जो दूरी है ना, ये वाली, दिस वन, ये हमारा x1 है, और ये वाली जो दूरी है ना दूसरे वाले के, ये x2 है। ये जो दूरी हम ले रहे हैं ना बक्से के बिल्कुल सेंटर से ले रहे हैं, तो ये जो दूरी है जितनी खिंच गई है वो x1 थी, और ये जो और खींच दी वो x2 हो गई। तो आपने उसको x1 से x2 तक खींच दिया, तो आपने कितना, मतलब स्प्रिंग ने कितना काम किया, मैंने नहीं, स्प्रिंग ने, मैं स्प्रिंग के द्वारा किए गए कार्य की गणना कर रहा हूँ क्योंकि संरक्षी बल की बात हो रही है। स्प्रिंग ने जो काम किया ना उसकी बात कर रहा हूं मैं, स्प्रिंग का कार्य। ठीक है, देखो क्योंकि हमने अभी पढ़ा था कि F का मान कितना होता है, F S, F into X, और ये डी एक्स तो डी एक्स ही, और नेगेटिव साइन। अब आप बोलोगे सर आपका कॉस थीटा कहाँ गया, तो देखो बच्चों हमने माइनस का साइन पहले ही लगा दिया है। क्यों लगा दिया है? क्योंकि, अ, जो हमारा, हमने पहले ही बोल दिया ना कि भाई आप जब खींच रहे हो तो स्प्रिंग का बल पीछे लग रहा है, विस्थापन की दिशा में, मतलब दोनों की दिशा विपरीत थी, तो माइनस का साइन पहले लगा दिया ना, इसलिए कॉस थीटा नहीं भी लगाओगे ना तो चलेगा। ठीक है, क्योंकि हमने पहले ही बता दिया कि विपरीत दिशा है और माइनस भी लगा दिया, तो टेंशन खत्म। बस अपने को अब इसको कैलकुलेट करना है। तो जो बल लग रहा है स्प्रिंग का वो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा। समाकलन किसका हो जाएगा, x का, x1 से x2 तक।
X का समाकलन याद करें सब बच्चे, x की पावर n का समाकलन क्या होता है, घात में एक जुड़ जाता है, नीचे भी घात में एक जुड़ जाता है, मतलब नीचे जो घात थी उसमें एक जोड़ के लिख देते हैं। यहाँ पे देखो कितना आया, माइनस का f, x की घात कितनी एक, एक और एक कितना हो गया दो, कहां से कहां तक, x1 से x2 तक। तो देखो माइनस एफ, सबसे पहले रखते हैं उच्च सीमा, फिर रखते हैं हमारी निम्न सीमा। ओहो हमने गड़बड़ करी, चलो बता देता हूं मैं, गड़बड़ यहाँ पे है, ज़्यादा परेशानी वाली बात नहीं है। हम गलती से इसको x लेके f लेके चल रहे हैं, क्यों तो k है ना, अभी पढ़ा ना पीछे तो k था, <laughs> मैं f f लिख दिया मैंने, चलो कोई परेशानी वाली बात नहीं है, k ही है ये, ठीक है। और फिर निम्न सीमा, तो हमारे पास ये मान आया, ये कार्य आया किसके लिए, स्प्रिंग के द्वारा किया गया कार्य। लेकिन मुझे तो गतिज ऊर्जा, इसकी स्थितिज ऊर्जा निकालनी है, और जो स्थितिज ऊर्जा होती है वो किसके बराबर होती है, गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के नेगेटिव साइन के साथ। तो यानी इसकी जो स्थितिज ऊर्जा आई या उसमें जो परिवर्तन आया वो किसके बराबर है, इसका नेगेटिव, ये जो आपने कार्य निकाला ना इसका नेगेटिव, तो नेगेटिव से नेगेटिव मर गया, तो हमें स्थितिज ऊर्जा का सूत्र क्या मिला, के एक्स टू का square upon two minus X one का स्क्वायर अपॉन टू। इसका जनरल फॉर्मूला कब निकलता है हमारा, हमारे पास आया के एक्स टू का square divided by two minus X one का स्क्वायर डिवाइडेड बाय टू, ये हमारे पास स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन आ गया, माइनस से माइनस कैंसिल हो, ये आ गई हमारे पास वैल्यू। अब जनरली जैसे अपन गतिज ऊर्जा में भी हमने we one को जीरो मान लिया था या यू को जीरो मान लिया था, तो यहाँ पे मैं मान लेता हूं कि प्रारंभ में वो विरामावस्था में था, तो सूत्र क्या आ जाएगा जनरल, और एक्स टू को मैक्स ले लेता हूं, सिंप्लीफाइड एक फॉर्मूला आ जाएगा के एक्स स्क्वायर बाय टू। ये आपको याद रखना है, जैसे हाफ एम वी स्क्वायर था वैसे हाफ के एक्स स्क्वायर है, बस सिंपल सा तो है, ठीक है। तो इसको अपन ग्राफ के थ्रू भी बता सकते हैं। अभी देखो हमने बोला अगर मैं स्प्रिंग के बारे में बात कर रहा हूं तो, तो स्प्रिंग का जो फोर्स है वो माइनस के एक्स की इक्वल है। तो अगर मैं इसका ग्राफ बनाऊंगा ना एफ और एक्स के बीच में, तो ग्राफ कैसा बनेगा, ग्राफ बनेगा कुछ इस तरीके का। माइनस आ रहा है ना, जिन बच्चों ने जीरो चैप्टर अच्छे से पढ़ा उनको पता है माइनस का मतलब क्या है। पहली बात तो देखो ओरिजिन से पास होगा क्योंकि सी भी लगा हुआ नहीं है, और माइनस के साइन का मतलब है ग्राफ ऐसा होगा, यहां से पास होगा इस बिंदु से, ठीक है ना, इस पॉइंट से, इस बिल्कुल मिडल वाले पॉइंट से पास होगा और इसका स्लोप यानी ढाल ऋणात्मक होगा क्योंकि माइनस का साइन है, ठीक है। और हमें पता है अगर हम अंडर कर्व एरिया के बारे में बात करें, वक्र से परिबद्ध क्षेत्रफल के बारे में बात करें बेटा, तो वक्र से परिबद्ध क्षेत्रफल हमें क्या देता है, दोनों को गुणा करने पे जो राशि मिल रही है। देखो दोनों को गुणा करने पे कौन सी राशि मिल रही है, कार्य। दोनों को गुणा करने पे कौन सी राशि मिल रही है, कार्य। तो इसका मतलब ये जो है हमें संरक्षी बल द्वारा किए गए कार्य का मान देगा, ठीक है, संरक्षी बल द्वारा किए गए कार्य का मान देगा, ठीक है। आई होप ये बात सबको क्लियर हो रही होगी जो मैं बोल रहा हूं। तो मान लो आपने इसको x विस्थाप, x दूरी तक विस्थापित किया, ठीक है, जीरो से f तक, तो आपने कितना कार्य किया, हाफ, या फिर मान लो x1 से x2 तक विस्थापित किया, चलो जनरली ले लेते हैं x1 से x2, ठीक है, तो ये पूरा कार्य आएगा, दोनों ही नेगेटिव आएंगे क्योंकि इस केस में विस्थापन नेगेटिव है और इस केस में बल नेगेटिव है। जब आपने कार्य किया, जब आप निकालोगे तो आ जाएगा आपके पास वही जो पहले निकाला था अपन ने, ठीक है ना, ऐसा कुछ कार्य आ जाएगा, निकाल लीजिएगा आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो कार्य हमारे पास आया है ये संरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य है। और अगर मुझे वही गतिज ऊर्जा में स्थिर, स्थिर ऊर्जा में परिवर्तन निकालना है तो वो इसके नेगेटिव के इक्वल हो जाएगा जैसे पहले निकाला था। आपको समझना यहाँ पे ये है कि जो इसका जो ग्राफ है हमें वो क्या देता है, इसकी स्थितिज ऊर्जा, ठीक है, ऐसे। और इसका जो ढाल है वो हमें क्या देता है, के। हमें इसकी ढाल क्या देता है, के, मतलब स्प्रिंग का नियतांक। आई होप इतनी बात सबको समझ आ गई। मेन डेरिवेशन है, पहले बता देता हूं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। एक ग्राफ है बहुत प्यारा सा, वो ग्राफ क्या है मैं आपको बता देता हूं। जब आप किसी भी स्प्रिंग को खींचते हो ना, तो खींचने के बाद जैसे आप उसको छोड़ते हो तो पहले तो उसकी जो स्थिर ऊर्जा बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, फिर सडनली जैसे आपने स्प्रिंग को छोड़ दिया तो उसकी गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। तो देखो यही सेम चीज हम यहाँ बोल रहे हैं, ठीक है। ऐसे छोड़ा मतलब देखो खींचा, स्थितिज बढ़ी, गतिज कम हुई, फिर छोड़ मतलब खींचते ही जैसे खींचा, स्थितिज बढ़ी, गतिज कम हो गई, छोड़ा, आगे जाएगी और अपनी इनिशियल पोजीशन से थोड़ा सा आगे भी चली जाएगी, है ना। तो अब देखो गतिज ऊर्जा बढ़ी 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 और यहां तक मैक्स हो गई, फिर वापस धीरे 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 घटने लग गई, घटने लग गई, स्थितिज बढ़ी, स्थितिज बढ़ी, फिर मैक्सिमम हो गई। तो इस तरीके से कुछ कहानी हो गई। एक पेंडुलम की तरह ऑसिलेट करता है, मतलब आवर्त गति करता है। मान लो ये स्प्रिंग थी, आपने इसको यहां तक खींच दिया, है ना, ये इसकी नॉर्मल पोजीशन है। तो ये क्या होगा, खींच रहे हैं ना अपन, स्थितिज मैक्सिमम है, फिर धीरे धीरे इसकी गतिज बढ़ने लग जाएगी, बढ़ने लग जाएगी, बढ़ने लग, इस पॉइंट पे गतिज ऊर्जा मैक्सिमम हो जाएगी बीच वाले पॉइंट पे। फिर ये और थोड़ा कंप्रेस होगा, कंप्रेस होने की वजह से मान लो यहां पे पहुंचा, ना। तो अब इस केस में इसकी गतिज ऊर्जा वापस मैक्स हो जाएगी, इस पे भी मैक्स, इस पे भी मैक्स, और यहाँ पर स्थितिज, स्थितिज तो मैक्स हो गई और गतिज क्या हो जाएगी, जीरो, और यहाँ पे भी स्थितिज मैक्स और गतिज जीरो, जबकि बीच में गतिज जो है वो मैक्सिमम होगी और जो स्थितिज है वो जीरो होगी। तो अगर मैं ग्राफ बनाऊं तो देखो एक्सट्रीम पॉइंट्स पे, दोनों एक्सट्रीम पॉइंट्स पे हमारी जो स्थितिज ऊर्जा है वो अधिकतम है, ये देखो, ठीक है, और मिड में काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है। सर आप सर ऐसा भी ग्राफ तो बना सकते थे, ऐसा ही क्यों बनाया, पैराबोला क्यों बनाया भाई? तो देखो अभी फॉर्मूला पढ़ के आए हैं हाफ के एक्स स्क्वायर, और मैं जो ग्राफ बना रहा हूं वो एनर्जी और आपकी विस्थापन यानी एक्स के बीच में बना रहा हूं, ये यहाँ पे एक्स है, तो देखो ना पैराबोला ही तो बनेगा क्योंकि हमने अभी भी पढ़ा है हाफ के एक्स स्क्वायर, तो एक्स एक द्विघात समीकरण आ रहा है, मतलब जो ग्राफ बनेगा वो एक पैराबोला बनेगा, इसलिए हमने पैराबोला बनाया। बस बीच में हमारी गतिज ऊर्जा मैक्सिमम हो गई और कॉर्नर्स पॉइंट पे स्थितिज, बस इतना सा याद रखना है, ठीक है। तो इसका ग्राफ है, काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को आना चाहिए, ठीक है। चलो तो इसी के साथ ही आपका स्प्रिंग वाला पार्ट होता है खत्म। एक हमारा शक्ति वाला छोटा सा पार्ट और रह गया, उसको हम खत्म करते हैं, फिर लास्ट में एक टक्कर और हमारा चैप्टर ओवर, ठीक है। चलो तो देखो शक्ति कुछ बहुत मुश्किल काम नहीं है, बचपन से पढ़ते आ रहे हो, किसी भी वस्तु के कार्य करने की दर। भाई साइंटिस्टों ने ऐसा ऑब्जर्व किया कि दो अलग अलग वस्तुएं, मतलब दोनों समान कार्य कर रही है, मतलब इसके पास भी सेम एनर्जी, इसके पास भी सेम एनर्जी, दोनों समान काम कर रही है, लेकिन एक जल्दी काम कर रही है और एक लेट काम कर रही है। साइंटिस्टों ने बोला एक नई क्वांटिटी देनी पड़ेगी, तो उन्होंने उस क्वांटिटी का नाम क्या रख दिया, शक्ति। तो जब हम बोलते हैं ना किसी वस्तु के कार्य करने की दर, तो हम बोल रहे हैं टाइम के रेस्पेक्ट में कौन सी चीज ज्यादा जल्दी काम कर रही है। जहां दर आ जाता है ना वहां पे वो चीज डिवाइड, मतलब टाइम जो है डिवाइड में लग जाता है। तो मैं कार्य को किससे कंपेयर कर रहा हूं, समय से, कि कोई भी काम कितना जल्दी हो रहा है, तो काम जितना जल्दी होगा उसकी पावर उतनी ज्यादा होगी। तो शक्ति को हम डिफाइन भी ऐसे करते हैं, किसी वस्तु के कार्य करने की दर, दर का मतलब टाइम किसमें आएगा, डिवाइड में, यानी टाइम को रेफरेंस मान करके मैं देख रहा हूं कि काम कितना जल्दी हो रहा है, ठीक है। तो इसका सिंपल सा formula P is equals to W by T, बचपन से पढ़ते आ रहे हो तुम लोग, ठीक है। शक्ति में बल द्वारा कार्य करने का समय भी सम्मिलित होता है, जैसे मैंने आपको बोला, ऑब्वियसली टाइम तो हो गई। दो अलग-अलग निकाय जो है वो अलग-अलग समय पे काम कर रहे हैं अगर सेम, तो उनकी शक्ति अलग-अलग होगी, भले उनकी एनर्जी या फिर काम जो है एक जैसा होगा, मानता हूं मैं, दोनों इक्वल होंगे, लेकिन शक्ति अलग-अलग होगी। जिसने जल्दी काम किया उसके लिए शक्ति ज्यादा होगी।
ठीक है ना, ये एक अदिश राशि है, काफी इंपॉर्टेंट चीज आपको पता होनी चाहिए। औसत शक्ति क्या होती है? किसी भी डेल्टी समय में अगर आपने डेल्टी काम किया, मतलब एक बहुत बड़े टाइम में एक बहुत बड़ा काम किया, तो आप जो शक्ति लोगे वो कौन सी लोगे? औसत शक्ति। लेकिन अब अगर आप किसी क्षण विशेष पर शक्ति निकालना चाहते हो तो उसको हम लिखेंगे तात्क्षणिक शक्ति। और जो तात्क्षणिक शक्ति होती है वो किसके बराबर होती है? D W upon D T. सबको पता है ना, जहां हम तात्क्षणिक वर्क लगा देते हैं इंस्टेंटेनियस किसी क्षण विशेष पर, तो डिफरेंशिएशन ही करना पड़ता है, ठीक है। और जब इसको सॉल्व करते हैं तो पावर का एक और फॉर्मूला आता है एफ वी, ठीक है ना, एक और फॉर्मूला आता है एफ वी। तो एक फॉर्मूला तो तुमने पढ़ लिया डब्ल्यू बाई टी, एक फॉर्मूला होता है ई बाई टी, ऊर्जा अपॉन समय, और एक और फॉर्मूला होता है एफ इंटू वी, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट है, इस पे न्यूमेरिकल आने के चांसेस हैं, ठीक है बच्चों। तो आई होप ये शक्ति वाला भी कुछ समझ आ गया होगा, कुछ भी नहीं है, कार्य बटा समय। अगर हमें कुछ समय के बीच में कुछ कार्य करना हो तो हम डेल डब्ल्यू को डेल टी से डिवाइड कर देंगे। इसी तरीके से अगर हमसे कोई तात्क्षणिक शक्ति पूछता है तो डी डब्ल्यू को डी टी से डिवाइड कर देंगे, मतलब जो भी कार्य है उसका समय से क्या कर देंगे अपन, उसका अवकलन कर देंगे। और जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमें P बराबर F इंटू we भी मिलेगा। एक अश्व शक्ति बेटा और है, अश्व शक्ति क्या होता है? जिसकी वैल्यू फिक्स है, घोड़े की शक्ति नहीं, हॉर्स पावर। एक अश्व शक्ति जो होता है, एक हॉर्स पावर जो होता है, एचपी जिसको बोलते हैं, वो किसके बराबर होता है? लगभग 746 वॉट. अच्छा, शक्ति की जो यूनिट होती है ऐसे वो क्या होती है? वॉट. इसकी जो मात्रक है वो क्या है? वॉट. और अगर आप इस फॉर्मूले से निकालोगे तो आ जाएगा जूल पर सेकेंड, ये भी करेक्ट है, कोई भी लिख देना, दोनों करेक्ट है, ठीक है। तो आई होप यहां तक सबको बात क्लियर हो गई होगी शक्ति के बारे में। तो बच्चों अब हमारा जो नेक्स्ट जो टॉपिक बच रहा है वो है हमारे पास टक्कर। तो टक्कर का हमारा जो टॉपिक है ये एग्जाम में आने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल नया टॉपिक है, तो आपको आना चाहिए। चलो बच्चों, तो टक्कर को अब अपन समझने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे। हम्म, तो देखो, अब देखो Physics में या नॉर्मली हमारे दिमाग में क्या कॉन्सेप्ट क्या होता है कि भाई जो आप दो बॉडी एक दूसरे के कांटेक्ट में आएगी, संपर्क में आएगी, तो वो एक दूसरे के वेग को चेंज कर देगी, तो उसको अपन बोलेंगे टक्कर। डेफिनेशन बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन इसमें एक छोटे से वर्ड की मिस्टेक है, वो ये है कि दोनों वस्तुएं आपस में क्या आ रही है, संपर्क में आ रही है, जो गलत है। टक्कर के लिए दो वस्तुओं का संपर्क में आना कभी भी जरूरी नहीं है। अगर दो वस्तुएं एक दूसरे के पास आती है, एक दूसरे से अन्योन्य क्रिया करती है और उसके बाद वो एक दूसरे के वेग में परिवर्तन कर देती है, तो उसको हम बोलते हैं टक्कर। टक्कर के लिए उनका एक दूसरे के संपर्क में आना कभी भी जरूरी नहीं है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है जब रदरफोर्ड ने अपना एक्सपेरिमेंट किया था, जब उन्होंने अल्फा पार्टिकल को, अल्फा कणों को नाभिक पे फेंका था, तो वो जो गोल्ड का जो नाभिक था ना, उससे कभी टच कर रहा कर ही नहीं सकता वो उसको, है ना।
कभी भी टच नहीं कर सकता, ठीक है। ऐसा हमारा क्वांटम Physics बोलते हैं कि कभी उसको टच नहीं कर सकता, तो बस उसके पास में जाकर के डिफ्लेक्ट होकर पीछे आ जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे भी दोनों के बीच में टक्कर हुई, पहले की वजह से दूसरे के वेग में परिवर्तन आया, लेकिन कोई उन लोगों के बीच में कोई कॉन्टैक्ट नहीं था, ठीक है। तो टक्कर के अंदर हम बोलते हैं दो कण हैं, पास पास आएंगे, अन्योन्य क्रिया होगी और उनके वेग में कुछ ना कुछ परिवर्तन आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम टक्कर को समझ रहे हैं। देखो बच्चों, तो जैसा मैंने आपको बोला कि टक्कर के लिए दो कणों का या दो पिंडों का संपर्क में आना कंपलसरी नहीं है। इसके बाद एक चीज और, ये जो हमने बोला ना कि दो वस्तुओं का टक्कर, दो टक्कर के अंदर दो वस्तुओं का कांटेक्ट में आना कंपलसरी नहीं है, वो जनरली किसमें होता है, जब हम माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के बारे में बात करते हैं, मतलब बहुत छोटे छोटे कणों के बारे में बात करते हैं, अणु, परमाणु, नाभिक, ये सब के बारे में। लेकिन जब बहुत बड़े बड़े कण हो, जैसे ये पेंसिल है, इसको किससे मारूंगा तो ऑब्वियसली कॉन्टैक्ट में तो आएगी ना, तो वो कैसे कण होते हैं, मैक्रोस्कोपिक, मतलब स्थूल कण होते हैं, बहुत बड़े कण होते हैं, ठीक है। तो वो जो बड़े कण होते हैं वो तो आपस में कॉन्टैक्ट में आएंगे ही, और जो छोटे छोटे कण है ना, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल, छोटे छोटे सूक्ष्म कण, वो कभी कॉन्टैक्ट में नहीं आते, ठीक है। एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया, अल्फा कण वाला है। एक चीज याद रखनी है, चाहे कोई भी टक्कर हो, कोई भी टक्कर हो, उसमें एक चीज हमेशा कंजर्व रहेगी, वो क्या होता है, उसका रेखीय संवेग। जो हमारा टक्कर है उसमें एक चीज हमेशा सेम रहती है, कोई से भी तरीके की टक्कर हो उसमें रेखीय संवेग हमेशा संरक्षित रहेगा, सेम रहेगा, जितना प्रारंभ में था उतना बाद में रहेगा, ठीक है। ये चीज अपने को याद रखनी है बस। चलिए आगे चलते हैं बेटा टक्करों के प्रकार के बारे में। तो टक्करों के जो प्रकार हैं, दो तरीके के यहाँ पे अपन टक्कर पढ़ने वाले हैं। अच्छा, टक्करों का जो अपन प्रकार देख रहे हैं ना, वो क्या बोलते हैं, किस तरीके की टक्कर है उसके आधार पर देख रहे हैं। एक और टक्कर के प्रकार देखेंगे जिसमें अपन देखेंगे कि ऊर्जा संरक्षण के हिसाब से कौन-कौन सी टक्कर हो सकती है। तो हम टक्कर के प्रकार देख रहे हैं, लेकिन वो टक्कर सीधी हो रही है या टेढ़ी हो रही है उसके बेसिस पे देख रहे हैं, ठीक है, यानी डायमेंशन के बेसिस पर, विमा के आधार पर। तो विमा के आधार पर दो तरीके की टक्कर होती है। पहला होता है बेटा सीधी टक्कर, जिसको अपन वन डी कोलिजन भी बोलते हैं, ठीक है, एक विमीय टक्कर भी बोलते हैं, सीधी टक्कर भी बोलते हैं, या फिर हम उसको सम्मुख टक्कर भी बोलते हैं, हेड ऑन कोलिजन। तो हेड ऑन कोलिजन में क्या होता है, पहले की वो जो पहला जिस जिस लाइन में गति कर रहा था, जिस रेखा में गति कर रहा था, दूसरा भी उसी रेखा में गति करेगा। मतलब दोनों का जो गति करने की जो रेखा है ना, वो क्या होगी, बिल्कुल एक जैसी। मतलब मान लो एक प्लेन है, उस पर दो वॉल्स को टकराया आपने, तो दोनों एक ही डायरेक्शन में गति कर रही थी और टक्करने के बाद कुछ ना कुछ वेग परिवर्तित हुआ। इस तरीके की टक्कर को अपन क्या बोलते हैं, सम्मुख टक्कर या फिर हेड ऑन कोलिजन। जब दोनों की गति की दिशा एक जैसी, मतलब गति जिस उसमें कर रहे हैं, रेखा में कर रहे हैं, वो सेम होनी चाहिए, एक दिशा सेम नहीं होनी चाहिए, जो गति की रेखा है ना वो सेम होनी चाहिए। तो देखो दोनों की गति की रेखा सेम है, चाहे विपरीत दिशा में आ रहे हो चाहे सेम दिशा में जा रहे हो, लेकिन गति की जो रेखा है वो सेम ही होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो लिखा है, यदि एक टक्कर में टकराने वाले कण टक्कर से पूर्व और टक्कर के पश्चात एक ही सरल रेखा के अनुदिश गति करते हैं तो उसे सम्मुख टक्कर, सीधी टक्कर या फिर एक विमीय टक्कर कहते हैं, ठीक है। जबकि दूसरी तरफ अगर मान लो पहली वस्तु दूसरी वस्तु से टकराने जा रही है, लेकिन उनकी जो हम बोल सकते हैं जो टक्कर की जो रेखाएं हैं वो अलग-अलग हैं, या टक्कर से पहले और टक्कर के बाद उनकी जो रेख जिस दिशा में वो गति करे तो चेंज हो जाती है, ठीक है ना, मतलब कोई सरल रेखा में गति नहीं कर रहे हैं, तो उस तरीके की टक्कर को हम बोलते हैं तिर्यक टक्कर या टू डी कोलिजन, द्विविम टक्कर, ठीक है। जैसे ये आपका एक चौराहा है या तिराया है, मान लो एक कार यहाँ से आ रही है, एक कार यहाँ से आ रही है, तो जब इसने इसको कोलाइड करा तो देखो कुछ ऐसा हो जाएगा। तो अब यहाँ पे देखो दोनों की दिशा अलग लगती है, ऐसे एक ऐसे आ रही थी, एक ऐसे जा रही थी, है ना, एक यूं चल रही थी और एक यूं चल रही थी, टक्कर खाया, दिशा वापस चेंज हो गई। तो इस तरीके की टक्कर को क्या बोलते हैं, तिर्यक टक्कर, या फिर आप बोलते हैं इसको ऑब्लिक कोलिजन, ठीक है, द्विविम टक्कर। जब टक्कर से पहले और टक्कर के बाद दोनों के दोनों कण एक सरल रेखा के अनुदिश गति ना कर रहे हो तो उसको अपन क्या बोलेंगे, तिर्यक टक्कर, ठीक है, सिंपल सी बात। उसमें सरल रेखा में करते थे, इसमें सरल रेखा में नहीं करेंगे, ठीक है बच्चों। तो ये जो टू डी कोलिजन है ये ज़्यादा सिलेबस में नहीं है, डिटेल में नहीं है, तो इसको हम नहीं पढ़ने वाले हैं। हम किसको पढ़ेंगे, सिर्फ वन डी कोलिजन को, वो हमारे काम का है। चलिए आगे बढ़, ये प्रत्यास्थान गुणांक पढ़ेंगे लेकिन बाद में, उससे पहले हम वापस टक्करों के प्रकार देखने वाले, लेकिन इस बार गतिज ऊर्जा के संरक्षण के आधार पर। पहले देखा था विमा के आधार पर, अब देखेंगे गतिज ऊर्जा में संरक्षण के आधार पर। तो देखो तीन तरीके के कोलिजन होते हैं, तीन तरीके की टक्कर होती है ऊर्जा के आधार पर। पहली होती है परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन, यानी पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर। ये वो टक्कर है जिसमें देखो संवेग तो सब में ही संरक्षित रहेगा, तो उसमें आपको दिमाग नहीं लगाना। इसमें गतिज ऊर्जा भी संरक्षित रहती है, गतिज ऊर्जा भी संरक्षित रहती है। और टक्कर से पहले, मतलब टक्कर जब हुई उससे पहले भी दोनों कण अलग-अलग थे और टक्कर के बाद भी दोनों कण अलग-अलग होते, चिपकते नहीं कभी। जबकि पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर में गतिज ऊर्जा कभी संरक्षित नहीं रहती, गतिज ऊर्जा कभी संरक्षित नहीं रहती, पहली बात तो ये। और गतिज ऊर्जा में जो लॉस होता है वो भी सबसे ज्यादा इसी में होता है, सबसे ज्यादा गतिज ऊर्जा में जो कमी आती है वो इसी में आती है। और टक्कर के बाद दोनों बॉडी आपस में चिपक जाती है। जैसे आपने बुलेट शूट करी, जब आपने बुलेट किसी मान लो कोई लकड़ी का गुटका वुटका उसमें जाके शूट करी तो वहां पे उसके अंदर जाके फंस गया, फंसने के बाद वो दोनों के दोनों एक कॉमन वेग से चल रहे हैं, ठीक है। तो मोस्टली जो काइनेटिक एनर्जी है, अधिकतम जो गति ऊर्जा है, उसका क्षय कहाँ हुआ, उसमें होल करने में, होल करने में उसकी मैक्सिमम एनर्जी का लॉस हो गया, इसलिए इस केस में गतिज ऊर्जा का लॉस सबसे ज्यादा होता है। लेकिन टक्कर के बाद दोनों चीजें चिपक जाती हैं, ठीक है, जबकि इसमें ऐसा नहीं होता। थर्ड और लास्ट जो हमारे पास आंशिक प्रत्यास्थ या फिर अप्रत्यास्थ टक्कर, जिसको अपन बोलते हैं पार्शली इलास्टिक और इलास्टिक कोलिजन, इसमें भी गतिज ऊर्जा का लॉस होता है, इसमें भी गतिज ऊर्जा का लॉस तो इसमें भी होता है, गतिज ऊर्जा तो इसमें भी संरक्षित नहीं रहती, नहीं रहती इसमें भी। लेकिन इसमें क्या होता है, टक्कर के बाद दोनों बॉडीज चिपकती नहीं है, अलग-अलग हो जाती हैं। फर्स्ट वाले केस में ऊर्जा संरक्षित थी, सेकंड वाले केस में ऊर्जा संरक्षित नहीं थी और दोनों बॉडी चिपक गई थी, थर्ड वाले केस में ऊर्जा संरक्षित नहीं थी और दोनों बॉडी अलग-अलग हो गई थी। जनरली जो आपको टक्कर दिखती है वो यही होती है, आंशिक अप्रत्यास्थ टक्कर, जिसमें जनरली बॉडी चिपकती नहीं है लेकिन टक्कर के बाद कहीं ना कहीं उनकी एनर्जी का लॉस हो जाता है। ठीक है, एक बॉल को दूसरी बॉल से मारा, फ्रिक्शन की वजह से, घर्षण की वजह से कहीं ना कहीं एनर्जी का लॉस हो गया। ठीक है, तो ये वाली टक्कर है। या साउंड की वजह से, पोल गेम के अंदर होता है ना, बहुत तेज आवाज आती है, वो वाली टक्कर, तो वो अप्रत्यास्थ टक्कर, प्रत्यास्थ या फिर अप्रत्यास्थ टक्कर है लेकिन आंशिक। ठीक है, एक बार थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं इनको। तो देखो, पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर, याद ये रखना है कि गतिज ऊर्जा संरक्षण का मतलब ये कतई नहीं है कि हर बिंदु पर गतिज ऊर्जा सेम होगी। इसका मतलब सिर्फ ये है प्रारंभ में जितनी गतिज ऊर्जा थी अंत में भी उतनी ही गतिज ऊर्जा रहती है, और इसका ग्राफ इवन ऐसा बनता है। देखो, पहले गतिज ऊर्जा अधिकतम है, फिर धीरे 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 कम होने लग गई, टक्कर के दौरान तो सबसे कम होती है और उसके बाद धीरे धीरे बढ़ती है और वापस पहले जितनी हो जाती है। तो टक्कर से पहले और टक्कर के बाद, ये पहले है, ये बाद है और ये टक्कर के दौरान है। तो इसमें टक्कर से पहले और बाद में गतिज ऊर्जा सेम रहती है, इसका मतलब ये नहीं है कि हर बिंदु पर सेम रहेगी, ये बात याद रखिएगा। ठीक है, तो इसमें क्या बोलते हैं, संवेग भी संरक्षित रहता है और गतिज ऊर्जा भी। ये जनरली जो इस तरीके के जो टक्कर होती हैं वो जनरली माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के अंदर होती है, बहुत छोटे छोटे जो कण होते हैं जो भी अपन पीछे पढ़कर आए उसके अंदर होती है। ठीक है, इसके बाद बेटा पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर, जिसके अंदर क्या होता है, दोनों बॉडीज आपस में चिपक जाती हैं, गतिज ऊर्जा का बहुत ज्यादा लॉस हो जाता है। ठीक है, और उनमें विकृति आ जाती है, मतलब उनमें परमानेंटली डिफॉर्मेशन आ जाता है। जैसे बुलेट को जब आपने मारा लकड़ी के गुटके पे, तो बुलेट तो अंदर ही घुस गई जा करके, अब थोड़ी ना होल भर जाएगा, ऐसे थोड़ा ना वापस बुलेट नीचे निक, पीछे निकलेगी वो होल भर जाएगा, ऐसा तो नहीं होगा। वो एक बार उसके अंदर जाके घुस गई तो वो परमानेंटली क्या हो जाती है, डिफॉर्म हो जाती है। ठीक है, इसके बेस्ट एग्जाम्पल देखो, बंदूक की गोली से लक्ष्य को टकराकर उसी में रुक जाना। एक यहाँ पे ये है प्रेक्षक लोलक, जिसको अपन बैलिस्टिक पेंडुलम भी बोलते हैं। तो बैलिस्टिक पेंडुलम क्या होता है मैं आप लोगों को बता देता हूँ थोड़ा सा।
बैलिस्टिक पेंडुलम कुछ इस तरीके का होता है, जिसमें ये पेंडुलम है, इस पेंडुलम के अंदर कोई ना कोई ऐसा मटेरियल का बना हुआ होता है कि भाई उसमें कोई चीज़ आराम से अंदर घुस जाए। तो यहाँ पे अपने पास क्या होता है, एक छोटी सी गन होती है, उस गन से अपन बुलेट मारते हैं और मारने के बाद वो उसमें जाके धंस जाती है और ये थोड़ा ऊपर की तरफ चला जाता है। तो जितना ऊपर जाता है ना उसको अपन कोणों के टर्म से मेजर कर लेते हैं। ये होता है आपका बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर, जिसमें आपने किसी चीज़ को शूट किया, उसमें जाके धक, चिपक गई, धंस गई और वो आगे थोड़ा सा चला गया। ठीक है, ये होता है बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर, प्रेक्षक, प्रेक्षक लोलक। ठीक है, लास्ट देखिए आपका आंशिक प्रत्यास्थ या फिर अप्रत्यास्थ टक्कर, जिसमें टक्कर के पहले और बाद में गति ऊर्जा सेम तो नहीं रहेगी, लेकिन दोनों बॉडीज टक्कर के बाद अलग-अलग हो जाएगी, सेपरेट हो जाएगी और उनमें कोई, हम ऐसा बोल सकते हैं, विकृति भी नहीं आती। ठीक है, जैसी स्टार्टिंग में थी वैसी की वैसी रह जाती है। जैसे बॉल को आपने मारा दीवार पे जोरदार, तो वो आंशिक प्रत्या-, आंशिक प्रत्यास्थ टक्कर का ही एग्जाम्पल है। गतिज ऊर्जा का तो लॉस होता है, लेकिन वो जैसी पहले थी ना बॉल, वैसी की वैसी आपके हाथ में आ जाती है रबर की। ठीक है, इसमें जैसा मैंने आपको बोला ऊर्जा का लॉस होता है, प्रारंभिक ऊर्जा ज्यादा होगी और बाद वाली कम, ऑब्वियस सी बात है ना, क्योंकि बाद में तो कहीं से एनर्जी आएगी नहीं। अब हम देखने वाले बेटा एक विमीय पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर सबसे इंपॉर्टेंट है या मान लीजिए एग्जाम में 4 से 5 मार्क्स में आपके पास आ जाएगा। क्या करना है, हमें दो बॉलें लेनी है, ठीक है ना, जिनका द्रव्यमान क्या है क्रमशः एम वन एम टू, और वो you one और you to वेग से चल रही हैं। तो बॉल ली अपन ने एम वन एम टू और वो you one और you to वेग से चल रही हैं। ठीक है, तो हम कह रहे हैं कि हमें संवेग संरक्षित करना है। तो प्रारंभ में इनका संवेग कितना था, प्रारंभिक संवेग पहले था हमारे पास M one U one plus M two U two, और गतिज ऊर्जा कितनी थी, वो थी हमारे पास half M one U one square plus half M two U two square. ठीक है, अब दोनों टकरा गई, टकरा गई तो दोनों ने एक दूसरे के ऊपर बल लगाया होगा, इसने इसके ऊपर कुछ बल लगाया होगा, इसने इसके ऊपर कुछ बल लगाया होगा, बल लगाने की वजह से उनके वेग में कुछ ना कुछ चेंज आया होगा। तो हम ऐसा मान के चलेंगे कि दोनों टक्कर के बाद भी वी वन और we to वेग से उसी दिशा में चल रही हैं, ताकि हमें साइन वाइन के साथ प्रॉब्लम ना आए। तो टक्कर के बाद मैंने मान लिया कि उनके अंतिम वेग क्या थे, वी वन और we to. तो अंतिम संवेग मुझे क्या मिला, अंतिम संवेग क्या मिला मुझे, अंतिम संवेग मुझे मिला M one V one plus M two V two. ऐसी अंतिम गति ऊर्जा क्या आई, अंतिम गतिज ऊर्जा हमारे पास आ गई, पहले वाली की देखो कितनी है, half M one V one square plus V है ये half M two V two square. अब संवेग संरक्षण से ये इसके बराबर होनी चाहिए, करते हैं संवेग संरक्षण से, संवेग संरक्षण से अपन क्या बोलेंगे, M one U one plus M two U two is equals to M one V one plus M two V two. ऐसे ही गतिज ऊर्जा में संरक्षण किया मैंने, उसके संरक्षण से पहले गतिज ऊर्जा कितनी थी, half M one U one square plus half M two U two square is equals to half M one V one square plus half M two V two square. बस अब हमारे पास दो इक्वेशन है, जब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो हमें वी वन और वी टू का मान निकलता है। भाई हमें ये पता है दोनों का द्रव्यमान एम वन एम टू है, प्रारंभिक वेग भी पता है, हमें निकालना क्या था उनका अंतिम वेग, तो उसके लिए दो इक्वेशन होनी चाहिए थी क्योंकि दो अलग अलग वेरिएबल हैं। तो इन दोनों इक्वेशन से, संवेग संरक्षण से और हमारी गतिज ऊर्जा में संरक्षण से, जब इसको अपन सॉल्व करते हैं नाइन्थ टेंथ वाली मैथ लगा के, तो जब सॉल्व करते हैं तो फाइनल रिजल्ट हमारे पास कुछ इस तरीके का आता है, ठीक है ना। ये इनके अंतिम वेग है का होमवर्क है, आप लोग खुद निकालेंगे, ठीक है ना, कुछ नहीं है, बेसिक सी मैथ लगाओगे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आई गेस आप लोगों को ये बात सबको क्लियर हो गई होगी कि क्या बोलते हैं हमारा जो एक विमीय टक्कर है वो क्या होती है। एक टॉपिक जो अपन ने बीच में छोड़ा था उस पर आते हैं एक बार और चैप्टर ओवर करते हैं, वो है कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, प्रत्यावस्थान गुणांक। क्या होता है, सिंपल सी चीज है। पहले तो इसको ई से रिप्रेजेंट करते हैं। होता क्या है कि मान लो दो बॉडीज एक दूसरे की तरफ अप्रोच कर रही है, मतलब आ रही हैं और टकराना चाहती हैं, ठीक है, तो उनके जो अप, उनका जो अप्रोचिंग वेग है ना, उनका पास में आने का जो वेग है उसको आप नीचे रखो, और टक्कर करने के बाद मान लो दूर जा रही, दूर की तरफ जाना चाहती हैं, तो उनके दूर जाने का जो वेग है आप उसको ऊपर रखो। इनके अनुपात को अपन क्या बोलते हैं, इसको अपन बोलते हैं प्रत्यावस्थान गुणांक या फिर कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, ठीक है। टक्कर के पश्चात अपेक्षित वेग अपॉन टक्कर से पूर्व अपेक्षित वेग, या टक्कर के पश्चात दूर जाने का वेग अपॉन टक्कर से पहले पास आने का वेग, उसको हम बोलते हैं ई। जनरल फॉर्मूला कैसे निकलता है, जैसे अभी हमने लिया ये एम वन और एम टू टी, ये यू वन वेग से चल रही थी, ये यू टू वेग से चल रही थी। टक्कर के बाद ये v1 वेग से इसी दिशा में चल रही है और ये v2 वेग से इस दिशा में। अब देखो टक्कर के बाद दूर जाने का वेग, दूर कौन जाना चाहता है, ये v2 चाहता है मैं दूर जाऊं, m2 चाहता है मतलब जो m2 है जो v2 वेग से चल रहा है वो चाहता है मैं दूर जाऊं, लेकिन ये इससे चिपकना चाहती है, तो इसका वेग धनात्मक लेंगे, इसका ऋणात्मक, इसको हम लेंगे v2 minus we one. क्यों? क्योंकि ये दूर जाना चाहती थी। इसी तरीके से जब हम टक्कर से पूर्व पास होने के वेग के बारे में बात करते हैं तो अभी भी m1 जो है वो m2 से चिपकना चाहती है, उससे टकराना चाहती है, तो इस बार ये टकराना चाहती है इसलिए इसका वेग लेंगे धनात्मक, और ये दूर जा रही है इसलिए इसका वेग लेंगे ऋणात्मक। तो हमें E का फॉर्मूला इस तरीके से मिल जाता है। ठीक है, याद ही रखना है पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर के लिए E का मान हमेशा एक होता है। ठीक है, क्योंकि उसमें टक्कर से पहले और टक्कर के बाद का जो अपेक्षित वेग होता है वो हमेशा इक्वल आता है। ठीक है, ये मैथमेटिकली प्रूफ भी कर सकते हैं। ठीक है, तो बच्चों इसी के साथ ये चैप्टर हो गया हमारा समाप्त। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। ये डेरिवेशन आप बहुत अच्छे से कर लीजिएगा, एग्जाम में फोर फाइव मार्क्स में कंफर्म आएंगे। ठीक है, तो आज की क्लास के लिए बच्चों इतना ही। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में मिशन 30 के एक और नए वीडियो के साथ। तब तक घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो Share जरूर कीजिएगा और लाइक भी करना, और चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सबसे पहले जाके वो कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। इस क्लास के लिए थैंक यू, बाय बाय।